यो क्या हाल है बच्चे लोग? आइए जल्दी जल्दी हम लोग शुरू करते हैं। आज तो इसको निपटारा ख़त्म कर ही देना है। आज बोलना मतलब लैग कर रहा है, हैक कर रहा है, कुछ भी, ठीक है। हाँ जी, आवाज़ आवाज़ सब कुछ आ रही है, सब कुछ ठीक है? की हाल चाल सब बढ़िया? हाँ जी, जल्दी जल्दी बताइए, सब कुछ बढ़िया? हाँ जी सर जी आ गया, आप लोग भी आ जाइए जल्दी से फटाक से, so that we can get started. हाँ जी, अच्छा, नॉन कॉर्डेट्स करेंगे उसके बाद कॉर्डेट्स करेंगे। सिर्फ डायग्राम पे कॉर्डेट्स दिख रहा है ना बच्चे, नॉन कॉर्डेट्स भी करेंगे पहले, जहाँ से छोड़े थे वहीं से करेंगे, पॉलीफेरा से करेंगे। जल्दी जल्दी आ जाओ सब लोग, जल्दी जल्दी आ जाओ so that we can get started. हाँ जी, जल्दी जल्दी आ जाइए, जल्दी जल्दी आ जाइए, जल्दी जल्दी आ जाइए, so that we can get started. Good evening, good evening, good evening. ठीक है, शुरू करें बिना किसी डिले के, बिना किसी भूमिका बांधे शुरू करते हैं। थोड़ा अपने बारे में इंट्रोडक्शन दे देते हैं। अब कितना तुम लोग को याद दिलाना पड़ता है रोज़, तुम लोग ही बोलोगे डिग्री नहीं निकाल लिया, क्या कर लिया है, ठीक है। तो कोई नहीं, ये मेरे बारे में कुछ है बच्चों, ठीक है। बाकी अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे मैं आपको पढ़ाता हूँ। यहाँ पे live classes, test series, structured courses, unlimited access, सब कुछ आपको सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे मिलता है। तो अगर पर्सनलाइज मैनर में आप मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आ सकते हैं। यहाँ पे मेरा सुपर रैंकर्स बैच का मॉड्यूल थ्री एक जून को रिलीज होने वाला है, तो सब के सब इसमें ज्वाइन कर लीजिए। वन और टू ईयर का सब्सक्रिप्शन लीजिए, रेफरल कोड आनंद यूज़ कीजिए जब भी सब्सक्रिप्शन लीजिए, और मेरा स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा। इससे टेन परसेंट डिस्काउंट तो मिलेगा ही, प्लस आपको मेरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, प्लस आपको मेरा यहाँ पे स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, सब कुछ बिल्कुल वन स्टॉप सॉल्यूशन में, वन स्टॉप सॉल्यूशन में ये पूरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा, thank you, हमको इंट्रो देने की ज़रूरत नहीं है, thank you so much. चलो, तुम लोग जानते हो मुझे, और तुम लोग कुछ ज़्यादा ही प्यार नहीं कर रहे हो आजकल हमसे। चलो सुनो, देखो हम लोग बच्चों क्या पॉरीफेरा हमने कर लिया था, सेगमेंटेशन कर लिया था कल, जिसने क्लास नहीं देखी वो एक बार देख लेना, ठीक है। पॉरीफेरा तक हमने कर लिया था, ठीक है। शुक्र है आज कोई लैग लैग नहीं कर रहा। चलिए, सिमेट्री देख लिया था, डिप्लोब्लास्टिक ट्रिप्लोब्लास्टिक वगैरह हम लोग देख लिया था, ये सब लर्न हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमने सीलोम भी देख लिया था, बॉडी कैविटी देख लिया था, सेगमेंटेशन देख लिया था, नोटोकॉर्ड देख लिया था, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म में हमने ये वाला डब्बा भी देख लिया था। यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो है इकाइनोडर्माटा में तुम्हारा अडल्ट की बात की है, अडल्ट तुम्हारा जो है वो तुम्हारा रेडियल शो करेगा, और ऐसे गरीब जो छोटू इकाइनोडर्माटा है वो तुम्हारा बायलैटरल सिमेट्री शो करेगा, ठीक है। अच्छा, फाइलम पोरीफेरा हमने देख लिया था पूरा, आगे बढ़ते हैं अगले फाइलम पे। तो हमने देखा था साइकन, हमने देखा था स्पॉन्जिला, हमने देखा था you Spongia, सबसे कॉमन होता है।
ये फ्रेश वाटर होता है और ये साइफा, इन दोनों में तुम्हारा और तुम्हारा ये आता है, तुम्हारा ऑस्टिया होता था और बाहर निकलने के लिए ऑस्कुलम होता था, अंदर के लिए ऑस्टिया होता था, बाहर निकलने के लिए ऑस्कुलम होता था। कोएनोसाइट्स थे, स्पिक्यूल्स थे और स्पॉन्जिन फाइबर्स थे, ठीक है। कोएनोसाइट्स थे, स्पिक्यूल्स थे और स्पॉन्जिन फाइबर्स प्रेजेंट थे यहाँ पे, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, छोटू इकाइनोडर्माटा तुम्हारा बायलैटरल होता है और ऐसे इधर बड़ू इकाइनोडर्माटा तुम्हारा रेडियल सिमेट्री शो करता है, ठीक है। यहां तक हमने कहानी पढ़ ली थी। अब आगे मुद्दे पे आते हैं, अब आगे मुद्दे पे आते हैं। क्या है मुद्दा भाई? तो मुद्दा यह है, अब हम सिलेंट्रेटा की बात करेंगे। याद करना जो जो हम लोगों ने पहले पढ़ाया उसी के बेसिस पे बात करेंगे। एकदम थोड़ा थोड़ा जानना है, एकदम छू के हमको निकल लेना है, हमको कहीं डिटेल में घुसना ही नहीं है, ठीक है। तो मेरे साथ साथ आप बोलते जाएंगे, आपको याद होता जाएगा, ठीक है। मुझे याद करने में इस पूरे चैप्टर को चार घंटे लगे थे, मुझे लगता है तुम लोग को याद करने में छह घंटे लग जाएंगे, इससे ज्यादा नहीं लग रहा है इस चैप्टर को याद करने में। और एकदम एनसीईआरटी तक, एकदम एनसीईआरटी तक मैंने क्वेश्चन बना के देखे हैं, बिल्कुल इजी आता है क्वेश्चन, तो लोड नहीं लेना है, ठीक है। फाइलम सिलेंट्रेटा, फाइलम सिलेंट्रेटा या निडेरिया इसको कहते हैं। क्या क्या है? एक्वाटिक है, ज्यादातर ये मराइन होता है, सेसाइल है या फ्री लिविंग हो सकता है। सिमेट्री याद है, यहां पे भी रेडियल सिमेट्री हो रहा है, यहां पे रेडियल सिमेट्री हो रहा है, ठीक है। तो ये तुम्हारा देखो यहाँ पे सिलेंट्रेट इंक्रीजिंग बॉडी में ये तुम्हारा ऑरिलिया है, ठीक है, और ये तुम्हारा एडेमसिया है, ठीक है। तो ये मेड्यूसा और पॉलिप शो कर रहा है। अभी पॉलिप और मेड्यूसा क्या होता है मैं आपको भी बताने वाला हूं, ठीक है। तो the name Cnidaria is derived from the cnidoblast, it is derived from the cnidoblast और नीडोसाइट्स। नीडो, नीडोब्लास्ट है ना, नीडल, नीडल से याद रखो, नीडल से क्या याद होगा? स्टिंगिंग कैप्सूल, स्टिंगिंग टेंटेकल्स है ना, नीडल है ना, ऐसे नीडो से तुम नीडल याद रख सकते हो, ठीक है। तो नीडल है ना, N double E D L E, needle तुम्हारा जो है ये क्या होगा? स्टिंगिंग कैप्सूल या स्टिंगिंग टेंटेकल्स होते हैं। तो विच कंटेन्स स्टिंगिंग कैप्सूल्स, और इसको हम निमेटोसाइट्स कहते हैं। अगेन इस पे क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है। Nematocytes are present in the tentacles of, nematocytes are present in the tentacles of Coelenterata, इसलिए इसको हम निमेटोसाइट्स कहते हैं, है ना। नीडल से तुमको याद हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, तो these are present on the tentacles of the body. उसके जो ऐसे बोलते नहीं, देखो बाहर बाहर निकला हुआ ये जो, ये जो टेंटेकल्स है इसके बाहर ये प्रेजेंट होता है और ये स्टिंग करता है। जेलीफिश को देखोगे वो स्टिंग करता है, तो कहते हैं सुसु कर देना चाहिए जेलीफिश जब स्टिंग करे तो बहुत दर्द होता है, भयानक वाला, राइट। अच्छा, cnidoblast are use for anchorage, पहला डिफेंस दूसरा obviously, and for capture of prey. तो ये तीनों काम निडोब्लास्ट का होता है। कैसा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन दे रहा है? इसको टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बोलते हैं, and they are diploblastic in nature. ये हमने पहले ही देखा था कि यहाँ पे डिप्लोब्लास्टिक है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म है, और यहाँ पे टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। मतलब अगर हम लोग पूछते थे ना which organism has no organ, ठीक है, तो जेलीफिश आता था उसमें, क्योंकि वहां पे टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता था, ठीक है। They have a central gastro, gastrovascular cavity with a single opening mouth, या इसको हाइपोस्टोम कहते हैं। अगेन बेचारे का निकालना खाना सब एक ही जगह से हो रहा है, जो तुम्हारा हाइपोस्टोम से हो रहा है। यहां पे डाइजेशन कैसा है? एक्स्ट्रा सेलुलर। वहां पे कैसा था इसके पहले? इंट्रा सेलुलर था, तो थोड़ा इसका बढ़ा, तो यहां पे डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर भी हो रहा है अलॉन्ग विथ इंट्रासेलुलर डाइजेशन। तो यहां थोड़ा अपग्रेड आ गया, ठीक है, थोड़ा अपग्रेड आ गया, डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर भी हो गया अलॉन्ग विथ इंट्रासेलुलर, ठीक है। Some of the cnidarians are क्या क्या? Example corals have a skeleton composed of calcium carbonate. हमने देखो रीफ्स, कोरल रीफ्स हम देखते थे, तो उन सब का पूरा एक कैल्शियम कार्बोनेट का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। They have two, they have two basic body form. पहला होता है पॉलिप और दूसरा होता है मेड्यूसा। इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है, इस पे क्वेश्चन निमेटोसिस पे आते हैं और पॉलिप और मेड्यूसा पे क्वेश्चन आता है। The formal is sessile, sessile है ये, ठीक है, एंड सिलेंड्रिकल शेप का होता है। जैसे आपने हाइड्रा में देखा होगा, हाइड्रा कैसा होता था, ऐसा सा होता था और हेनरी ओलोंगा टाइप बाल होते थे इसके, है ना, हेनरी ओलोंगा टाइप बाल, बाल होते थे और हाइड्रा कुछ ऐसा होता था। तो ये सिलेंड्रिकल शेप में अगर है तो इसको हाइड्रा या एडेम्सिया में हम बोलेंगे। वेरएज लेटर जो दूसरा वाला है, जो मेड्यूसा है, वो अम्ब्रेला शेप, छतरी जैसा होगा, ठीक है। तो छतरी जैसा होगा तो क्या होगा, ऐसे ऐसे तैर के जा सकता है ना, अगर छतरी जैसा है तो ऐसे ऐसे तैर के जा सकता है। तो ये तुम्हारा, ये तुम्हारा आ गया ऑरिलिया या जेलीफिश में। तो जेलीफिश में क्या होता है कि एक बाहर वाला ऐसे लेयर होता है, ऐसे सिर्फ ऊपर सा होता है, नीचे से ऐसे टेंटेकल्स उसके लटकते रहते हैं, तो ऊपर से ऐसे वो तैरते रहता है, टिक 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 टिक, टिक, पानी के फ्लो पे ये तैरते रहता है। तो जेलीफिश में ऐसा होता है। तो पॉलिप हो गया और मेड्यूसा हो गया। तो ये देखो, ये तुम्हारा आ गया पॉलिप और, अ, ऑरिलिया तुम्हारा, और ये एडामेंशिया है तुम्हारा, ठीक है। तो ये तुम्हारा पॉलिप है और ये तुम्हारा मेड्यूसा है, छाता टाइप मेड्यूसा, और तुम्हारा अगर ये है तुम्हारा सिलेंड्रिकल है तो पॉलिप, ठीक है।
पोल से याद रखो पॉलिप याद रहेगा, ठीक है। पोल, पोल सिलेंड्रिकल होगा, है ना, तो पोल से याद रख लो तुम्हारा पॉलिप टाइप या सिलेंड्रिकल हो जाएगा, ठीक है। और मेड्यूसा तुम्हारा छाता टाइप हो जाएगा, ठीक है। तो those Cnidaria which exhibit both forms alteration of generation यहां पे शो करता है, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं मेटाजेनेसिस। तो those Cnidaria which exhibit in both form exhibit alteration of generation, मतलब उसमें पॉलिप स्टेज भी है, मेड्यूसा स्टेज भी है। क्या पॉलिप तुम्हारा मेड्यूसा एसेक्सुअली बनाता है एंड मेड्यूसा तुम्हारा पॉलिप सेक्सुअली बनाता है, याद रखना, ठीक है। पॉलिप तुम्हारा मेड्यूसा एसेक्सुअली बनाता है और मेड्यूला, मेड्यूसा तुम्हारा पॉलिप सेक्सुअली बनाता है, ठीक है। मैं इसको बहुत घटिया तरीके से याद किया था, मैंने याद किया था एमपी लोग का स्कैंडल होता है ना, सेक्सुअल स्कैंडल, सेक्स स्कैंडल होता है, एकदम घटिया लॉजिक है, तुम लोग किसी तरह से याद कर सकते हो, ठीक है। तो एमपी तुम्हारा सेक्सुअली आ जाएगा और तुम्हारा ये पॉलिप जो है तुम्हारा वो है सेक्सुअल आ जाएगा, तो इस तरह से मैंने याद किया था, ठीक है। तो उस तरह से तुम लोग भी जैसे तुमको याद करना है अपने हिसाब से याद कर लो। तो पीएम और एमपी ऐसे याद रखा करो, ठीक है। तो पीएम एसेक्सुअल हो जाएगा, है ना, शादी नहीं हुआ है पीएम का अपने, और मेड्यूसा वाला ये तुम्हारा सेक्सुअल हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से तुमको याद हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलिए, ठीक है। एग्जाम्पल क्या आएगा बेटा, सेलिया, फाइसेलिया, इसको हम कहते हैं पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर, ठीक है, ऐसे आपको याद रखना होगा। एडेम्सिया ये तो याद होगा आपको, सी एनिमोन होता है, ठीक है। गॉर्गोनिया, गॉर्गोनिया घूम रहा है, है ना, तो ये सी फैन हो गया, ठीक है, ऐसे आपको याद रखना है। पेनाटुला, पेन है तो पेनाटुला से सी पेन याद हो जाएगा आपको, पेनाटुला होगा तो सी पेन याद हो जाएगा, ठीक है। और मिंड्रीना, ये आपका ब्रेन कॉलर आता है, तो ठीक है, मिड ब्रेन से ऐसे, या आप तुम ऐसे करके याद कर सकते हो इसको। मेरा बहुत घटिया घटिया लॉजिक से मैं याद करता हूँ यार, तुम क्यों ही बोलना, मेरा भी इज्जत खराब होगा, ठीक है। तो कुछ भी ऐसे कहानी वानी बना के तुम लोग याद कर लो, ठीक है। तो फाइसेलिया, एडेम्सिया, पेनाटुला, गॉर्गोनिया और मेंड्रीना, अगेन ये एग्जाम्पल्स आपके एग्जाम में आएंगे। तो क्या क्या तुमको याद रखना है बता देते हैं, कहानी सुनो। रेडियल सिमेट्री, ठीक है, nematocyst, nematocyst stinging cancer tentacles, cnidoblast आ गया इसमें, पॉलिप आ गया, मेडुसा आ गया, पॉलिप कैसे प्रोड्यूस होता है, मेडुला कैसे प्रोड्यूस होता है, और इसके एग्जाम्पल। पांच लाइन में तुम्हारा ये सीलेंट्रेटा खत्म हो जाएगा। पूरा कहानी जो तुम पंचायत पढ़ते हो उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है।
आगे तो ये देखो तुम्हारा नीडोब्लास्ट का या स्टिंगिंग टेंटेकल्स का तुम्हारा स्ट्रक्चर दिख रहा है। देख के लग रहा है कि कांटा लगा है ना, देख के लग रहा है ना कांटा लगा, ठीक है। तो ये तुम्हारा इसका स्ट्रक्चर आ सकता है। It is a structure diagrammatic view of cnidoblast, और यहाँ पे टेंटिकल्स होंगे, ठीक है। डिप्लोब्लास्टिक बेटा ऊपर का सब डिप्लोब्लास्टिक, बाद में नीचे आएंगे तो ट्रिप्लोब्लास्टिक हो जाएगा, ठीक है। अच्छा चल आगे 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 आगे, अगला आते हैं टीनोफेरा, अगला आते हैं टीनोफेरा। यहां तक कोई डाउट है तो पूछो, यहां तक कुछ डाउट है तो पूछो, ठीक है बेटा। सेसाइल मतलब होता है अगर हिल नहीं सकता तो सेसाइल है ना। तुम अगर सिलेंड्रिकल शेप्ड है, हाइड्रा कहीं जा सकता है तो वो सेसाइल हो गया, ठीक है। मोटाइल हो गया जो ऐसे अम्ब्रेला शेप है, नन्ही परी तैरते गई, ठीक है, तो वैसा वाला हो गया तो तुम्हारा वो, वो आ जाता है, ठीक है। हाँ जी बेटा, किसी प्रकार का हम जवाब नहीं देंगे, ठीक है। निमेटोसिस्ट बेटा ये इसके बीच में टेंटिकल जो अंदर वाला रीजन है वो निमेटोसिस्ट है, ठीक है। किसी और सवाल पूछोगे किसी तरह का तो हम नहीं जवाब दे रहे हैं उसका, ठीक है। चलो अगला आते हैं फाइलम टीनोफोरा। टीनोफोरा, टीनोफोरा में क्या आ गया भाई? Commonly known as sea walnuts और comb jellies, they are exclusively marine. यहां पे कोई गुंजाइश नहीं है। पॉरीफेरा में फ्रेश वाटर था, इसमें भी थोड़ा बहुत था, यहां पे एक्सक्लूसिवली मराइन है। रेडियल सिमेट्री है, तो टीनोफोरा और निडेरिया में तुम्हारा रेडियल सिमेट्री आ जाता है। डिप्लोब्लास्टिक है, अगेन यहां पे भी टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन है। तो marine, radial symmetry, diploblastic and tissue level of organisation, tissue level of organisation, ठीक है। अच्छा, the body bears eight rows, eight external rows of ciliated comb plates. ये बहुत इसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। बॉडी के पास ऐसे करके ऐसे करके आठ सीलिएटेड कॉम्ब प्लेट्स प्रेजेंट होते हैं, जो ऑब्वियसली सीलिया है। तो सीलिया का क्या काम होगा? सीलिया का काम होगा लोकोमोशन में हेल्प करेगा। So these comb plates will help in locomotion. Digestion is both extracellular, cell के बाहर भी हो रहा है, एंड इंट्रासेलुलर। जैसे निडेरिया में हो रहा था वैसे यहां पे भी डाइजेशन एक्स्ट्रा सेल्यूलर और इंट्रासेल्यूलर दोनों हो रहा है। अच्छा, तुम्हारा टीनोफोरा में तुम्हारा बायोलुमिनेंस शो करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक्स है बायोलुमिनेंस। बायोलुमिनेंस मतलब लाइट जलेगा, तुमको लाइट एमिट करेगा, इस तरह के ऑर्गेनिज्म को हम बायोलुमिनेंस कहते हैं। And it is well marked in ctenophores, ठीक है। सेक्स इसमें सेपरेट नहीं है, रिप्रोडक्शन सिर्फ सेक्सुअल मोड से होता है। पिछले बारे में एसेक्सुअल और सेक्सुअल मोड दोनों था, इसमें सिर्फ सेक्सुअल मोड से हो रहा है। फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल हो रहा है, दिस इज इंपॉर्टेंट। यहां पे फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल हो रहा है और डेवलपमेंट यहां पे इनडायरेक्ट है, मतलब it will go through larval stages. यहां पे डेवलपमेंट इनडायरेक्ट है, इसलिए गो टू लाइट लेगा स्टेजेस, है ना। चलो अगला एग्जाम्पल क्या हुआ बेटा, प्लूलोब्रेकिया। मैं इसके फोटोज वोटोज आपको निकाल के दे देता, बट मैं आलसी हूं तो तुम लोग गूगल या लेना, ठीक है। प्लूरोब्रेकिया और टीनोप्लाना, है ना, टीनोप्लाना, ठीक है। क्या क्या भाई, मेराइन है, रेडियल सिमेट्री है, डिप्लोब्लास्टिक है, कॉम्प्लेट्स होता है, कॉम्प्लेट्स लोकोमोशन में हेल्प करता है, डाइजेशन एक्स्ट्रा सेलुलर इंट्रासेलुलर दोनों होता है, बायोलुमिनेंस शो करते हैं, और रिप्रोडक्शन सेक्सुअल होता है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, तुम्हारा डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। तो प्लूरोब्रेकिया और टीनोप्लेना इसका एग्जाम्पल हो जाएंगे, प्लूरोब्रेकिया और टीनोप्लेना इसका एग्जाम्पल हो जाएंगे, ठीक है। हाँ जी बेटा, इतना ज्ञान जान के क्या करोगे, लार्वा को क्या कहते हैं, तुमको कौन सा उसका नाम रखना है। अब देखो कितना सुंदर लग रहा है, बास्केटबॉल से तुमको याद रहेगा तुम्हारा इसका स्ट्रक्चर सुंदर ब्यूटीफुल लग रहा है। देखो एकदम है, यहाँ पे बैटमैन का लाइट जैसा ऐसे लगता है ना कि बैटमैन कैसे नहीं आता था लाइट वो लैंप में, वैसा टाइप वाला अंदर से लग रहा है, ठीक है। तो ये तुम्हारा टीनोफेरा का प्लूरोब्रेकिया है, ठीक है। इसको तुमको डिस्टिंग्विश करने आ सकता है, तुमको फोटो दे देगा, बोलेगा आइडेंटिफाई द फॉलोइंग, ठीक है। तो डिस्टिंग्विश करने आ सकता है तुमको पॉलिप, डिस्टिंग्विश करने आ सकता है तुमको मेडुसा। इस बार डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आ सकते हैं बच्चों, ये मेरा गट फीलिंग कह रहा है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, अगला बात करते हैं प्लेटी। प्लेटी मतलब प्लेट, इसके ऊपर ट्रक चला लिया कोई और ये चपटा भाई साहब हो गए, और इसको हेलमिंथस, प्लेटी, फ्लैट वॉर्म्स, हेलमिंथस तुम्हारा वॉर्म्स हो गया एंड इसको फ्लैट वॉर्म कहते हैं। तो क्या है भाई, they have a dorsoventrally flattened body, चपटू हो गया है, चपटू है ना, ऐसे एक रोड रोलर इसके ऊपर चल गया था, तो they have a dorsoventrally flattened body, hence they are called flat worm. Flat है, बिल्कुल बिल्कुल चपटा है भाई, ठीक है। They are called flat worm. They are mostly endoparasite. ये सारे के सारे क्या है, एंडोपैरासाइट। एंडोपैरासाइट मतलब क्या हुआ, रहेगा भी बॉडी के अंदर और मेटाबॉलिज्म भी बॉडी का ही यूटिलाइज करेगा, खाना भी बॉडी का ही यूटिलाइज करेगा। And this is also found in human beings, ठीक है।
फ्लैट वॉर्म, अगर कोई वॉर्म ऐसे चपटा है बीच में से ऐसे ऐसे रगड़ दिया गया है तो उसको काटोगे तो कैसे कटेगा, तो बायलैटरल सिमेट्री है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, बायलेटरल सिमेट्री हो गया, ठीक है, बीच से कट सकता है और एक इक्वल दो इक्वल हाफ आपको मिल जाएगा, ठीक है। ट्रिप्लोब्लास्टिक, अब यहाँ से इन लोग का मीजोडर्मल ओरिजिन आना स्टार्ट हो गया, तो यहाँ पे ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया और यहाँ पे भी बॉडी कैविटी नहीं है, तो ये क्या हो गया, एसिलोमेट हुआ, ठीक है। अभी तक टीनोफेरा में हमने टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखा था, अब यहाँ पे ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आ गया, यहाँ पे ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आ गया, ठीक है। इसके पास हुक्स और सकर्स रहते थे ताकि वो एब्जॉर्ब कर पाए न्यूट्रिएंट होस्ट सेल से, ठीक है, ताकि ये एब्जॉर्ब कर पाए न्यूट्रिएंट्स होस्ट सेल से due to this hook and suckers, ठीक है। इसके पास स्पेशलाइज्ड एक्सक्रीटरी ऑर्गन होता है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन अगेन इसका स्पेशलाइज्ड होता है, इसके पास स्पेशलाइज्ड एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ठीक है, इसके पास <clears throat> स्पेशलाइज्ड एक्सक्रीटरी ऑर्गन है, ठीक है, इसके पास स्पेशलाइज्ड एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। और ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या करता है, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन तुम्हारा ऑस्मो रेगुलेशन में मेजर काम करता है। इसको हम फ्लेम सेल्स कहते हैं। ये आपने एक्सक्रीशन वाले चैप्टर में भी पढ़ा होगा, प्लैटीहेलमिन्थस में तुम्हारा फ्लेम सेल्स होता था। यहाँ पे भी सेक्स सेपरेट नहीं है, ठीक है, फर्टिलाइजेशन यहाँ पे लेकिन इंटरनल हो रहा था। टीनोफोरा में हमने देखा था फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल हो रहा था, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन इंटरनल हो रहा है एंड डेवलपमेंट भी इनडायरेक्ट है, यहाँ पे लार्वल स्टेजेस के थ्रू जा रहा है, ठीक है। प्लेनेरिया में रीजनरेशन कैविटी प्रॉपर्टी दिखता है, याद है हमने देखा था प्लेनेरिया कैसे डिवाइड करता था, डिवाइड तो वैसे करता था transverse binary fission and regeneration से, तो यहाँ पे ट्रू रीजनरेशन होता है, ट्रू रीजनरेशन होता है कि अगर प्लेनेरिया को तुम काट दोगे तो नया प्लेनेरिया आ जाएगा। And they also divide asexually by transverse binary fission, यहाँ पे ये एसेक्सुअली डिवाइड करता है ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन, ठीक है। एग्जाम्पल क्या होगा बच्चों, एग्जाम्पल इसका टीनिया सोलियम, टेपवर्म है ना, टेपवर्म एक हम लोग सर्जरी देखे थे लगभग, अब मतलब इतना बड़ा टेपवर्म मिला था ना, मतलब वो पूरा coiled up coiled up coiled up coiled up था, ठीक है। अच्छा, दूसरा आता है फैसियोला हिपैटिका, हिपैटिका आ गया तो मतलब अगेन यहाँ पे लिवर फ्लूक आ गया, तो तुम्हारा टेपवर्म और लिवर फ्लूक ये दोनों तुम्हारा क्या है, ये दोनों तुम्हारा यहाँ पे आ गया, ये दोनों तुम्हारा क्या है, प्लैटीहेलमिन्थस का पार्ट है, ठीक। आगे बढ़ते तो ये तुम्हारा देखो एग्जाम्पल ऑफ प्लैटीहेलमिन्थस। देखो टेप वॉर्म कितना लंबा है ना, दिस इज टेप वॉर्म। और अगेन इन सब का देखो यहाँ पे ये हुक और सकर है, ये वाला जो ऊपर पोर्शन है ये हुक और सकर है, इसका भी जो एक ऊपर वाला पोर्शन है ये हुक और सकर है। और ये तुम्हारा टेप वॉर्म और लिवर फ्लूक में देखने को मिलता है, ये टेप वॉर्म और तुम्हारे लिवर फ्लूक में देखने को मिलता है। तो प्लैटीहेलमिन्थस में हमने क्या देखा, flat worm, bilateral symmetry, triploblastic, acoelomate, organ level of organisation, flame cell. ये छह पॉइंट आपको जानने हैं, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं जानना। इसके एग्जाम्पल्स तो आपको आराम से याद हो जाएंगे। टेप की तरह लग रहा है टेप वॉर्म, और फिर लिवर फ्लूक तुम्हारा लिवर में, तो इसको ऐसे टीनिया सोलियम कहते हैं, है ना तुम्हारा ये। चलो अगला आते हैं एस्केलमिन्थस। एस्केलमिन्थस क्या होता है भाई एस्केलमिन्थस में? The body of Aschelminthes is circular in cross section, इसलिए इसको हम राउंड वॉर्म कहेंगे। गोल हो गया। अभी तो बेचारा रोड रोलर चला था, ठीक है, तो ये इस पे रोड रोलर नहीं चला है, ये राउंड वॉर्म हो गया। क्या क्या भाई? They may be free living, aquatic and terrestrial और parasitic in plants and animals. तो सब जगह पाया जा सकता है। इसमें मेजरली एंडोपैरासाइट था, इसमें ये फ्री लिविंग भी हो सकता है, एक्वाटिक भी हो सकता है, टेरेस्ट्रियल भी हो सकता है और पैरासिटिक भी हो सकता है, पैरासिटिक भी हो सकता है, ठीक है। यहां पे क्या है, ऑर्गन सिस्टम। अब यहां पे लौंडा स्मार्ट हो गया है, यहां पे organ system level of organisation शुरू हो गया है, तो यहां पे इसका बजट बढ़ गया है, ठीक है। तो यहां पे organ system level of organisation हो गया। अगेन बायलैटरल सिमेट्री, जितने भी वॉर्म्स होंगे सब में बायलैटरल सिमेट्री ही तुमको देखने को मिलेगा, ठीक है। बॉडी ट्रिप्लोब्लास्टिक था, पिछला वाला एसिलोमेट था, अब ये वाला स्यूडोसिलोमेट हो जाएगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा तुमको सीलोम दिखने लगेगा, तो यहाँ पे स्यूडोसिलोमेट हो जाएगा। अगेन मैंने पहले पढ़ा दिया बेटा क्लास लास्ट वाले लेक्चर में, कैसे एसिलोमेट होता था, कैसे स्यूडोसिलोमेट होता था, कैसे ट्रिप्लोब्लास्टिक होता था, कैसे रेडियल सिमेट्री होता था और कैसे तुम्हारा नोटोकॉर्ड होता था या नहीं होता था। अच्छा, यहां पे एलिमेंट्री कैनाल प्रॉपरली डेवलप कर गया है, मस्कुलर फेरिंग्स आपको दिख रहा है, मतलब माउथ वाले रीजन में यहाँ पे प्रॉपर सा मस्कुलर फेरिंग्स है जो खाने को अंदर ले जाएगा।
एक्सक्रीटरी ट्यूब है यहाँ पे जो वेस्ट को बाहर ले जाएगा थ्रू एक्सक्रीटरी पोर। तो यहाँ पे एक्सक्रीटरी ट्यूब है जो बाहर ले जाएगा थ्रू एक्सक्रीटरी वेस्ट। ये डायसियस होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये डायसियस होते हैं मतलब सेक्सेस सेपरेट थे। यहाँ पे सेक्सेस तुम्हारा सेपरेट है, मतलब मेल और फीमेल डिस्टिंक्ट होते हैं, और फीमेल जनरली बड़ी होती है और मेल छोटा होता है। फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है and development can be direct, can be direct या इनडायरेक्ट, मतलब लार्वल स्टेजेस के थ्रू भी हो सकता है या डायरेक्टली भी डेवलपमेंट हो सकता है। तो कौन कौन सा निमेटिक में आ जाएगा, एस्केलहेलमिन्थस में आ जाएगा तुम्हारा, पहला आ जाएगा एस्कैरेसिस या तुम्हारा राउंड वॉर्म, है ना, हम लोग पेज में देखते थे एस्कैरेसिस लुम्ब्रिकोइड्स, है ना। दूसरा Wuchereria, Wuchereria bancrofti, Wuchereria malayi, filarial worm जो फलेरिया कॉज करता था, है ना, एंड इसका वेक्टर था Culex mosquito, Culex mosquito, female Culex mosquito, ठीक है। एस्कैरेसिस आपको कंटामिनेटेड फूड से हो सकता है, ठीक है। और दूसरा एनसाइक्लोस्टोमा या हुकवॉर्म, ये तुम्हारा गट के लाइनिंग में जा सके ऐसे हुक से चिपक जाता है, इसको हम एनसाइक्लोस्टोमा या हुकवॉर्म कहते हैं, ठीक है। तो ये एस्केल हेलमिंथस हो गया। अब देखो यहाँ बेचारा छोटू सा मेल है, यहाँ देखो एकदम बड़ी सी फीमेल है, इसका तो सोचो क्या ही करती होगी, ठीक है। तो यहाँ पे ये मेल है और ये फीमेल है और यहाँ पे सेक्सेस सेपरेट है, ये तुम्हारा राउंड वॉर्म के केस में दिख रहा है, ठीक है। तो इसमें अल्टीमेटली क्या क्या कहानी बनी भाई, कहानी ये बनी कि सारे तरह का जवाब रह सकते हैं, फ्री लिविंग है, एक्वाटिक है, टेरेस्ट्रियल है, पैरासिटिक है, organ system level of organisation है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, स्यूडोसिलोमेट है, मस्कुलर फेरिंग्स है, डायसियस है, फीमेल बड़ी होती है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, डेवलपमेंट डायरेक्ट हो सकता है, इनडायरेक्ट दोनों हो सकता है। डायरेक्ट डेवलपमेंट में मतलब एडल्ट की तरफ रहेगा और इस तरह की ये रहता है, ठीक है। तो ये बिल्कुल सिंपल सा था। अरे देखो जितना मैं याद कर रहा हूं उतना ही तुमको याद करा रहा हूं, इससे ज्यादा आएगा भी नहीं, ठीक है। हम दोनों साथ क्वेश्चन बनाएंगे इसके बाद, ठीक है। animal kingdom का हम लोग क्वेश्चन करेंगे और देखेंगे दोनों भाई में से किसको ज्यादा आता है, ठीक है। तुम लोग इसका हवा बना के रखे थे, मुझे भी लगता था बड़ा भारी चैप्टर है, बड़ा बोरिंग चैप्टर है, बट ठीक है यार, रिजेंबल कर सकते हो तुम, देख के ना ईजी लगता है, ऐसा कुछ है नहीं कहानी। अब प्लांट किंगडम भी देख लेते हैं क्या किस बला का नाम है, ठीक है। अगला आते हैं एनेलिडा, अगला आते हैं एने। एग्जाम्पल कैसे याद रखें, जैसे हम याद किए वैसे तुम भी याद करोगे, एकदम आराम से याद हो जाएगा, ठीक है। आ, कैसे याद करेंगे वो अभी हम लोग करेंगे ना, तो एकदम बिल्कुल आराम से, इतना प्यार से एग्जाम्पल याद होगा ना कि तुम लोग मतलब इमेजिन भी नहीं कर पाओगे, ठीक है।
क्या ये थिक और थिन भी होते हैं बेटा? साइज तो ठीक ही है, ऐसा क्या दिक्कत है, कौन सा तुमको इसको डेट पे ले जाना है, तुम इसका मोटापा पतला देख रहे हो, ठीक है। अच्छा सॉरी बहन लोग भी, सॉरी भाइयों बहनों कोई बात नहीं, सब तो ब्रो ही है ना हम लोग सब, तो कोई नहीं, फीलिंग समझो। हाँ जी चलिए आगे बढ़ते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा अपना वाला लॉजिक बताएंगे, ठीक है, बहुत घटिया लॉजिक है यार। मेरा एनालॉजी होता था ना, जैसे हम पहले हिस्ट्री याद करते थे, तो हिस्ट्री में क्या होता था, ऐसे ही कहानी याद है, शोले वोले पे हम आधा हिस्ट्री याद कर लिए थे, ठीक है, तो इस तरह का ही हम कहानी बनाते हैं याद करने के लिए। चलिए अगला बात करते हैं बेटा, डॉक्टिवेशन होगा, तुम लोग का क्वेश्चन ही खत्म नहीं होता, सब कुछ होगा। चलो देखते हैं, देखते हैं, आओ चैट तुम लोग का देखते हैं ना, तो फिर हम भी बात करने लग जाते हैं। कहाँ चला गया, अरे आ क्यों नहीं रहा। हाँ जी चलिए आगे, अगला आते हैं फाइलम एनेलिडा। आ रही आवाज, सब कुछ, सब कुछ चल रहा है ना? हाँ ठीक है, करते हैं करते हैं बेटा। मेटाजेनेसिस डेवलपमेंटल स्टेज जो बताए थे ना, वहां पे मेटाजेनेसिस हो रहा है। हाँ जी, लार्वल तुम्हारा लार्वे जो होता है वो बायलैटरल शो करता है, एडल्ट तुम्हारा रेडियल होता है, बिल्कुल। थैंक यू फॉर योर ज्ञान। चलिए चलिए चलिए, हाँ अच्छा हो गया हो गया हो गया, चलिए ठीक है। तो क्या है भाई, दे मे बी एक्वाटिक, मेराइन और फ्रेश वाटर दोनों हो सकता है। बहुत हम बर्ताव किए थे खराब अर्थवॉर्म के साथ। हम लोग क्या करते थे ना, एक्चुअली मेरे यहाँ बरसात के टाइम पे बहुत आता था, और बच्चा में हम थोड़ा वैसे टाइप के थे, मतलब तुम उसको कह सकते हो ना, नहीं होता उसको कुछ स्क्रू ढीला होता है जो बच्चा सबका, एक्सपेरिमेंटल बच्चा थे हम, ठीक है। तो हम क्या करते थे, अर्थवॉर्म और स्नेल के साथ तो हम जैसा दुर्व्यवहार किया ना बरसात के टाइम में, मतलब कितने मौत के लिए हम जिम्मेदार हैं। अर्थवॉर्म के ऊपर नमक डालते थे और उसके बाद हम उसको देखते थे, ठीक है, और उसके बाद सीख डाल देते थे उसके, मत पूछो यार बहुत बुरा किए। और स्नेल को तो एक हम वो तीर बनाए थे, आ, सिक्की सीख नहीं होती झाड़ू जो मारते हो उस पर, उस पर ऐसे तीर बनाए थे और उसी से याद करते थे। तो बहुत बहुत मृत्यु के लिए हम जिम्मेदार हैं, ठीक है। तो सॉरी एनेलिडा, आपके जिंदगी आत्मा को शांति मिले, यही इसी का बद्दुआ लग रहा है कि आज हमको ये पढ़ाना पड़ रहा है। चलो देखो, हाँ जी सुनो, तो दे मे बी एक्वाटिक, मराइन और फ्रेश वाटर हो सकता है, टेरेस्ट्रियल हो सकता है, फ्री लिविंग हो सकता है और कुछ कुछ पैरासिटिक भी होता है। यहाँ पे भी organ system level of organisation है, organ system level of organisation है और बायलैटरल सिमेट्री है। ट्रिप्लोब्लास्टिक तो अब सब में होगा, यहां से नीचे जैसे जा रहे हैं ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा। एंड यहां पे मेटामेरिकली सेगमेंटेड होंगे, देखो ऐसे सेगमेंट एक दो ऐसे करके गोल गोल सेगमेंट जैसा स्ट्रक्चर बना होता है, इसलिए इसको हम मेटामेरिकली सेगमेंट कहते हैं, ठीक है। एंड सीलोमेट है, अब यहां से भी बॉडी कैविटी जो है वो सीलोमेट होना स्टार्ट हो गया। पहला तक सीडोसीलोमेट था, अब यहां से सीलोमेट होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। The body surface is distinctly marked into segments और मेटामियर्स। यहां पे बॉडी कैविटी जो है सेगमेंट से मार्क है, छोटे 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 सेगमेंट से मार्क है, इसलिए इसको मेटामियर्स कहते हैं। और इसीलिए इसी सेगमेंट्स की वजह से इसका नाम एनेलिडा है ना, लिडा, एनेलिडा पड़ा है, जिसका मतलब है छोटू छोटू रिंग लाइक स्ट्रक्चर, छोटू छोटू रिंग लाइक स्ट्रक्चर, इसलिए इसको हम एनेलिडा नाम देते हैं, ठीक है। इसके पास लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल्स होता है। क्या करता है, ऐसे देखोगे टिक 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 ऐसे ग्रो करता है ना, मतलब पहले श्रिंक करेगा फिर बढ़ेगा, फिर श्रिंक करेगा फिर बढ़ेगा, और टोटल ये आगे बढ़ता है। तो इसलिए इस लॉन्गिट्यूडनल और सर्कुलर मसल के हिसाब से ये मूवमेंट शो करता है by contracting and relaxing its body. ये इसी के हिसाब से मूवमेंट शो करता है by contracting and relaxing its body, ठीक है। एक्वाटिक एनालिड्स लाइक नीरिस है ना, ये इसके पास लेटरल अपेंडेजेस या पैरापोडिया होते हैं। ये पैरापोडिया हेल्प करता है स्विमिंग में, ठीक है, यहाँ पे पैरापोडिया हेल्प करता है स्विमिंग में। तो नीरिस के पास क्या है, नीरिस के पास पैरापोडिया है और ये हेल्प करेगा स्विमिंग में, ठीक है। क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम, यहां पे देखो ये एनालिड्स बगावत करके आया था, ठीक है भाई, अब हम अपग्रेड वर्जन है, ठीक है। तो भगवान क्या किए, एक बार बीटा वर्जन यहाँ पे डाल के देखे, फिट करके देखे कि क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम चलता है कि नहीं चलता, ठीक है। उसके बाद फिर ओपन पे आ गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे इनको अपग्रेड मिला था सर्कुलेटरी सिस्टम में, यहाँ पे क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम आता था, ठीक है। यहाँ पे एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो था वो नेफ्रीडिया था, नेफ्रीडिया ऐसे फनल शेप्ड होता है, ठीक है, ये फनल शेप्ड होता है और अगेन इसका काम तुम्हारा ऑस्मो रेगुलेशन और एक्सक्रीशन होता है, ठीक है। तो यहाँ पे नेफ्रीडिया हो गया, ये फनल शेप्ड हो गया और ये तुम्हारा ऑस्मो रेगुलेशन का काम करता है।
Neural system consist of paired ganglia. यहाँ पे जो न्यूरल सिस्टम है यहाँ पे गैंग्लिया प्रेजेंट है and it is connected by lateral nerves to a double ventral nerve cord. यहाँ पे कैसा नर्व कॉर्ड है? डबल वेंट्रल न्यूरल कॉर्ड है ना। आगे की तरफ, आगे की तरफ इसके न्यूरल कॉर्ड से इसका गैंग्लिया अरेंज होता है, ठीक है। इसमें जो नीरिस है ये हमारा डायसियस है, मतलब लौंडा लौंडी अलग अलग रहेगा, ठीक है। बट अर्थवर्म और लीच जो है ये हमारी मोनोशियस होती है, रिप्रोडक्शन इसका सेक्सुअल है। तो अर्थवर्म और लीच जो है हमारा ये मोनोशियस होता है, रिप्रोडक्शन इसका सेक्सुअल होता है, रिप्रोडक्शन इसका सेक्सुअल होता है। तो ये एनिलिडा के केस में आ गया तुम्हारा पूरा का पूरा, ठीक है। तो अब देखो हीरुडिना याद है, हीरुडिन प्रोड्यूस करता था, याद है हम बोले थे ना हीरुडिन ब्रासिका नेपस, ये क्या होता था, एंटीकोएगुलेंट की तरह काम करता था। तो इन सब के पास ये जो ब्लड सकिंग होता है, इन सब के पास, इन सब के पास क्या होगा, एंटीकोएगुलेंट प्रेजेंट होता है। तो ये जैसे लीच हो गया, लीच क्या होता है, चिपक जाता है, चिपक गया, लीच चिपका, इससे क्या होगा कि उसके बाद ये एंटीकोएगुलेंट अपना डाल देगा और ब्लड सक करने में इसको आसानी आएगी, ठीक है। तो ये तुम्हारा इसका देखो ये माउथ होता है, इसको हम सकर कहते हैं, ये जो माउथ वाला पोर्शन है इसको हम सकर कहते हैं, और ये बाइंड कर जाता है और ये एंटीकोएगुलेंट सिक्रीट करता है, जिससे ब्लड सक करने में इसको आसानी आती है, ठीक है। अच्छा, अगला आते हैं आर्थ्रोपोडा। बताए थे ना animal kingdom में हर दस में से सात जानवर इंसेक्ट है, तो this is the largest phylum, largest phylum जिसमें इंसेक्ट, कीड़े मकोड़े, ठीक है। तो सारे के सारे इंसेक्ट्स तुम्हारे आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा टर्म का ही मतलब होता है दे हैव जॉइंट अपेंडेजेस, मतलब body is divided into head, thorax and abdomen, और यहाँ पे head thorax is fuse together, तो इसलिए इसका नाम आर्थ्रोपोडा रखते हैं, इसलिए इसका नाम आर्थ्रोपोडा रखते हैं, ठीक है। तो टू थर्ड जो एनिमल का आबादी है ये आर्थ्रोपोडा ही है, इंसेक्ट ही है। तुम यहाँ देखो ना, अगर तुम अपने रूम में ही देख लोगे तो तुमको दस बारह इंसेक्ट दिख जाएगा और तुम अकेले हो, ठीक है। दस बारह दिख जाएगा तो उसको तुम देख लोगे और तुम अकेले हो, ठीक है, लोनली है ना, तो ये आ जाता है, ठीक है। तो over two thirds of all named species on earth are arthropoda. यहां भी organ system level of organisation है, सब कुछ है यहाँ पे। बायलेटरल सिमेट्री होता है, ये देखो कितना अच्छा बात है, इतना बड़ा स्पीसीज ऑफ ऑर्गेनिज्म है लेकिन सबके सब बायलेटरल सिमेट्री शो कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा, ट्रिप्लोब्लास्टिक होता है, सेगमेंटेड होता है, आपने सेगमेंट देखे होंगे, कॉकरोच पे देखे हैं, सब में एब्डोमिनल सेगमेंट्स तो होता ही होता है, और यहां भी सीलोम आ गया। अब यहां पे देखो ट्रिप्लोब्लास्टिक और सीलोम सब में चलेगा, ठीक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक और सीलोम सब में चलेगा, तो यहां पे सीलोम होता है, ठीक है। The body of arthropods is covered by chitinous exoskeleton. मैंने बताया था आपको बाहर वाला जो रीजन होता है वो काइटिनियस होता है। सारे आर्थ्रोपोडा में एक ऊपर का लेयर जो आता है वो काइटिनियस होता है, जो प्रोटेक्शन का काम करता है। अच्छा, इसका जो एक्सोस्केलेटन है वो ग्रो नहीं करता, इसलिए इसको मोल्टिंग करना पड़ता है या इस एक्सोस्केलेटन को शेड करना पड़ता है। The body consist of head, thorax and abdomen. Body तीन पार्ट में डिवाइडेड है, हेड, थोरैक्स और abdomen. They have jointed appendages. Jointed appendages मतलब jointed appendages, they have jointed appendages तुम्हारा, ठीक है। अच्छा, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स आर गिल्स, तुम्हारे एक्वाटिक आर्थ्रोपोड वगैरह सब में गिल्स आ जाएगा। बुक लंग्स, दीमक में तुम्हारा बुक गिल्स आ जाएगा तुम्हारा, बुक लंग्स, स्पाइडर में तुम्हारा बुक लंग्स आ जाएगा और ट्रैकियल सिस्टम, ठीक है। Circulatory system is of open type, obviously यहां पे बैक टू वापस version circulatory system open type का आ गया, ठीक है। यहां पे एंटीने प्रेजेंट होते हैं, है ना। आईज दोनों हो सकते हैं, सिंपल हो सकता है, कंपाउंड हो सकता है। कंपाउंड हमने कॉकरोच में देखा था, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये पूछता है। Statocyst, these are balancing organ, ठीक है, दीज आर बैलेंसिंग ऑर्गन, ये इस पे क्वेश्चन आता है। Balancing organ present in, balancing organ present in arthropods, है ना, तो इसको हम स्टैटोसिस्ट कहते हैं, स्टैटोसिस्ट, है ना। तो ऐसे याद रखो, स्टैटिक एक जगह पे रह रहा है, है ना, तो स्टैटिक से तुमको स्टैटोसिस्ट याद रह जाएगा, ठीक है। एक जगह पे सिस्ट के फॉर्म जैसा रह गया तो स्टैटोसिस्ट, ठीक है। एक्सक्रीशन कैसे हो रहा है? एक्सक्रीशन मेल्फिजियन ट्यूब्यूल से हो रहा है। They are mostly dioecious, male और फीमेल सेपरेट होते हैं। फर्टिलाइजेशन इंटरनल है, ओवीपैरस होते हैं एंड डेवलपमेंट दोनों हो सकता है तुम्हारा, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट दोनों हो सकता है। तो क्या क्या? Largest phylum, body divided into head, thorax and abdomen, bilateral symmetry, triploblastic, true coelom, statocyst, gills, book gills, book lungs, tracheal system, Malpighian tubule, dioecious, oviparous आ जाएगा इन सब का यहां पे। हाँ जी, Malpighian tubule is present for excretion, Malpighian tubule is present for excretion. हाँ जी बेटा, book lungs and book gills, बेटा बुक गिल्स जो एक्वाटिक वाले होंगे उसमें बुक गिल्स होते हैं, छोटू छोटू लंग्स लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो टेरेस्ट्रियल वाले में होते हैं, उनको हम बुक लंग्स कहते हैं। मेरा जहां तक याद है मुझे, स्पाइडर तुम्हारा बुक लंग्स में आता है और बुक गिल्स में तुम्हारे कुछ कुछ, अ, ऑर्गेनिज्म जो मॉइस्ट एरिया में रहते थे वो बुक गिल्स वाले होते थे, ठीक है।
अगला एग्जाम्पल्स आपको अब यहाँ पे देखना है कौन कौन, ठीक है। तो तुम्हारा लैसीफर, लैक है ना, मलमल कहते हैं ना धागा, तो लैक इंसेक्ट आ जाता है, ठीक है। बॉम्बैक्स तुम्हारा सिल्क वॉर्म आता है, रियरिंग ऑफ सिल्क के लिए करते हैं ना, उसका भी कुकून हम लोग लेते हैं। एपिस तुम्हारा हनी बी का आ गया, वेक्टर में तुम्हारा आ गया एनोफिलिस, दूसरा आ गया क्यूलेक्स एंड तीसरा आ गया एडिस इजिप्टिस, ठीक है। ये वेक्टर आ गया तुम्हारा, ठीक है। इसमें ग्रेगेरियस पेस्ट, लोकस्ट, लोकस्ट बहुत ज्यादा तुमको मिलता है एंड लिविंग फॉसिल, इस पे बहुत बार क्वेश्चन आया, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट और इसी पे क्वेश्चन आता है। लिम्युलस या इसको किंग क्रैब कहते हैं, लिम्युलस या इसको किंग क्रैब कहते हैं। एक्सक्रीशन इन क्रैब बाबू तुम्हारा ग्रीन ग्लैंड से होता है। देखो प्रॉन्स, क्रैब्स, इन सब में ग्रीन ग्लैंड होता है, ठीक है। आज क्वेश्चन भी आया था एनटीए वाले का, ठीक है, इन सब में ग्रीन ग्लैंड से होता है, ठीक है। हाँ बेटा बता दिया, ठीक है। तो लिम्युलस तुम्हारा इस पे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो एकदम इसको एकदम कम कम जानो, और अभी क्वेश्चन बनाओगे तुमसे सारा क्वेश्चन बन जाएगा। हाँ जी, chitin is a polymer of NAM and NAG, है ना। आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो भाई हमारा ग्रास हॉपर है, लोकस्ट है ना, ग्रास हॉपर या लोकस्ट पेस्ट बहुत जीना हराम कर देता है। ये हमारी सुंदर सुंदर तितली है, बटरफ्लाई। ये हमारे स्कॉर्पियन है। स्कॉर्पियन को हिंदी में क्या कहते थे? स्कॉर्पियन को हिंदी में क्या कहते हैं? केचुआ, केचुआ कहते हैं ना स्कॉर्पियन को हिंदी में केचुआ कहते हैं ना, स्कॉर्पियन है ये, है ना। तो ये हमारा स्कॉर्पियन भाई साहब हैं। अच्छा बिच्छू, केचुआ फिर किसको कहते हैं? केचुआ किसको कहते हैं? हाँ जी, किंग क्रैब में कोक्सल ग्लैंड होते हैं बेटा, नहीं आएगा अब इस पे क्वेश्चन, टेंशन मत लो, ठीक। बिच्छू है ना, ठीक है। और ये तुम्हारा प्रॉन्स आ गया। अरे यार प्रॉन्स खाने का मन कर गया, खैर छोड़ो नहीं आते हैं, ठीक है। प्रॉन्स का बड़ा भाई हो जाता है लॉबस्टर, ठीक है, तो प्रॉन्स आ गया। चलिए आगे, के, केकड़ा तो क्रैब हो गया, क्रैब हो गया केकड़ा, ठीक है। अच्छा अर्थवर्म को केचुआ कहते हैं, ओके। हम लोग देखो क्या हाल है मेरे वोकैबुलरी का, ठीक है। ये बिच्छू आया, ठीक है, कोई ना कोई ना कोई ना।
अच्छा अच्छा अच्छा, चलो चलो आगे बढ़ते हैं। अगला आते हैं मोलस्का, ये छोटा भाई है आर्थ्रोपोडा का। So this is the second largest animal phylum, second largest animal phylum is called Mollusca. ठीक है, टेरेस्ट्रियल भी हो सकता है, एक्वाटिक भी हो सकता है। एक्वाटिक में मेराइन और फ्रेश वाटर दोनों हो सकता है। यहाँ पे भी organ system level of organisation है, बायलैटरल सिमेट्री है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट है, एंड बॉडी यहाँ पे कैलकेरियस सेल, ऊपर से इसका शेल बना होता है, शेल बना होता है जिसमें एक डिस्टिंक्ट हेड, स्नेल का देखोगे ना ऐसे डिस्टिंक्ट हेड दिखता है, ठीक है, जिसमें एक डिस्टिंक्ट हेड दिखता है, मस्कुलर फुट होता है जिससे रेंग रेंग के वो चलता है, एंड विसेरल हम्प होता है, तोंद थोड़ा सा पीछे की तरफ निकला रहता है, मतलब बैक का तोंद समझ लो तो हम्प है ना, तो एक विसेरल हम्प होता है, ठीक है। A soft and spongy layer of skin forms the mantle over the visceral hump, and the space between the hump and the mantle is called the mantle cavity in which feathers like gills are present. ठीक है, अच्छा, तो यहाँ पे गिल्स ही रेस्पिरेशन और एक्सक्रीशन दोनों का काम कर रहा है। ठीक है, अच्छा, तो क्या क्या हुआ, हमने देखा कि एक इसका कैलकेरियस शेल है, ठीक है। अच्छा, नीचे क्या हुआ कि तुम्हारा शक्ल चेहरा है, लौंडे का हेड है एक, बाहर से मान लो लौंडे का ऐसे हेड है, ठीक है, डिस्टिंक्ट हेड है, ठीक है। हेड पे तुम्हारे सेंसरी टेंटिकल्स भी लगे हुए हैं, सेंसरी टेंटिकल्स भी लगे हुए हैं। नीचे इसका मस्कुलर फीट है और पीछे इसका ये मान लो विसेरल हम्प है, क्या मोर बना है कि क्या बना है पता नहीं, ठीक है, विसेरल हम्प है। विसेरल हम्प के बीच में तुम्हारा यहाँ पे जो है एक सॉफ्ट मसल वाला है, इसको हम मेंटल कहते हैं, और इन दोनों के बीच में जो कैविटी है इसको हम मेंटल कैविटी कहते हैं। इन दोनों के बीच में जो कैविटी है इसको हम मेंटल कैविटी कहते हैं, और इसमें प्रेजेंट होता है गिल्स, इसमें प्रेजेंट होता है गिल्स, ठीक है। अच्छा, जो दोनों सांस भी ले रहा है, पॉटी भी कर रहा है, ठीक है, तो दोनों काम कर रहा है, अच्छा, ठीक है। So they have respiratory and excretory function दोनों है। The anterior head has sensory tentacles, ठीक है। The mouth contains a file like rasping organ, file like rasping organ for feeding called radula. ऐसे ऐसे करता है, ऐसे, ठीक है। तो इसको हम रेड्यूला कहते हैं। ये डायसियस होता है, ओविपेरस होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। अच्छा एक चीज याद रखना, लैंड स्नेल का एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट, लैंड स्नेल का एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या होता था? लैंड स्नेल का एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता था हमारा यूरिक एसिड। याद रखिएगा, लैंड स्नेल का एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट होता था यूरिक एसिड, ठीक है। अच्छा चलो आगे, ठीक है। तो एग्जाम्पल एप्पल स्नेल, ठीक है, दूसरा पर्ल ओएस्टर, ठीक है, तीसरा सीपिया, ये तुम्हारा कटल फिश होता है। देख ले, कटल फिश तुम्हारा मोलस्का होता है, ठीक है, कटल फिश तुम्हारा मोलस्का होता है। इसमें जो पूछता है ना which of the following is not, silver fish तुम्हारा आर्थ्रोपोडा होता है, लिख लो सिल्वर फिश, इस पे क्वेश्चन आता है। सिल्वर फिश आपका आर्थ्रोपोडा दीमक, कटल फिश आपका मोलस्का होता है, इस पे क्वेश्चन आता है, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आता है। कटल फिश आपका मोलस्का आता है। और ये स्क्विड हो गया, स्क्विड जो ऐसे रहता है, ठीक है। ऑक्टोपस, ऑक्टोपस देख के ही फिल्म, हिंदी फिल्म का हीरो लगता है, ये विलेन लगता है ना, थर्ड ग्रेड हिंदी फिल्म का विलेन होता है ऑक्टोपस, ठीक है। बाकी सी हेयर, इस पे आता है एप्लीशिया, तुम्हारा सी हेयर हो गया। डेंटेलियम तुम्हारा टस्क शेल हो गया। एंड खाली टाइम है तो आप लोग इसका फोटो गूगल करके देख लीजिएगा, ठीक है। केटोप्लूरा तुम्हारा काइटॉन हो गया, ठीक है। इस पे क्वेश्चन कहां कहां से आएगा, ऑक्टोपस पे आ सकता है, कटल फिश पे आ सकता है, सी हेयर पे आया है क्वेश्चन, ठीक है, और तुम्हारा यहाँ पे पर्ल ओएस्टर पे तुम्हारा क्वेश्चन आया, ठीक है। बाकी टस्क वस्क छोड़ दो, काइटॉन छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं है, इस पे क्वेश्चन नहीं आया, ठीक है। हाँ जी, आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो तुम्हारा मोलस्का में पाइला आ गया तुम्हारा एप्पल स्नेल, है ना, और ये हमारा ऑक्टोपस, देखो शक्ल से ही लग रहा है ना एकदम हिंदी फिल्म का विलेन है, ठीक है। आंख देखो कैसा है इसका, ये है ऑक्टोपस तुम्हारा, ये कैमोफ्लेज करने के लिए एक अलग सा कलर भी छोड़ता है, ठीक है। हाँ, अगर तुमको animal kingdom animal kingdom खेलना है तो गूगल ही आ सकते हो आप फोटो देख के, ठीक है, आराम से, ठीक। अगला आते हैं हम इकाइनोडर्माटा, ठीक है, आखिरी तुम्हारा इन्वर्टिब्रेट का है, तो इसको थोड़ा श्रद्धांजलि अच्छी पूर्वक देते हैं मन से, मेहनत लगन और ईमानदारी के साथ। So these animals have an endoskeleton of calcareous ossicles, और इसीलिए हम इसको इकाइनोडर्माटा कहते हैं। कांटा लगा वाला है ना, इकाइनोडर्माटा स्पाइनी बॉडीड ऑर्गेनिज्म, ठीक है।
इसमें सब के सब मेराइन होते हैं, देयर इज नो एक्सक्लूजन, ठीक है। Organ system level of organisation होता है। हमारे जो एडल्ट इकाइनोडर्माटाज होते हैं वो रेडियल सिमेट्री शो करते हैं, लार्वा जो होते हैं वो बायलैटरल सिमेट्री शो करते हैं। ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट है, डाइजेस्टिव सिस्टम कंप्लीट है। अब इनके पास mouth on the lower side and anus on the upper side, उल्टा ही है बताओ, मुंह नीचे, समझ रहे हो ना, बम्पी तुम्हारा ऊपर दे दिया है, तो ये थोड़ा मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट हो गया ना। हम लोग का देखो ना, मुंह तुम्हारा एंटीरियर हो गया और पोस्टीरियर तुम्हारा पीछे, यहाँ इनका उल्टा है, मुंह से बात आदमी करेगा कि कहाँ से बात करेगा समझ जाओ, ठीक है। तो बड़ा गड़बड़ हो गया यहाँ पे मामला, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, ठीक है। मुंह दिखाने लायक नहीं रहता किसी को, ये कुछ और ही दिखा देता है, ठीक है। तो the most distinctive feature of Echinodermata is the presence of water vascular system. एकदम वॉशिंग मशीन अपने अंदर लगा के रखा है ये भाई, ऐसे एकदम भुस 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 करता है, ठीक है। तो ये अपने अंदर पूरा वॉशिंग मशीन लगा के रखा है, ठीक है। तो which helps in locomotion, capture and transport of food and respiration, ठीक है। एक्सक्रीटरी सिस्टम इसमें एब्सेंट होते हैं, एक्सक्रीटरी सिस्टम इसमें एब्सेंट होते हैं। एंड सेक्स इसका सेपरेट होता है, रिप्रोडक्शन सेक्सुअल होता है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है with free swimming larval stages. यहाँ पे लार्वल स्टेजेस स्विमिंग होते हैं। अच्छा, ट्यूब फीट इसी में होता था ना, ट्यूब फीट स्टारफिश में होता था ना, एक बार देख के बताना तो। ट्यूब फीट मेरा भी डाउट सॉल्व करो यार, ट्यूब फीट स्टारफिश में होता था ना, देखो तो एक बार, ट्यूब फीट, हाँ स्टारफिश में होता था वही तो यार, ऐसे नहीं, बचपन में जो पढ़े हैं याद है, है ना। वाटर वैस्कुलर सिस्टम बाबू कैसे बताएं, जैसे देखो ऐसे होता है वाटर वैस्कुलर सिस्टम, फोर्स पानी का ऐसे डिग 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 सब कुछ काम करा रहा है, ठीक है। तो लोकोमोशन के लिए ट्यूब फिट होता था, लोकोमोशन के लिए स्टारफिश में, ठीक है। ये क्वेश्चन आया हुआ है कभी, इसलिए हमको अभी याद है, ठीक है, हाँ जी, ठीक है। तो एग्जाम्पल क्या है बेटा, एस्टेरियास तुम्हारा स्टारफिश आ गया। दूसरा इकाइनस सी अर्चिन, देखो घिनास्टिक नाम है इसका, ठीक है। एंटीडोन तुम्हारा सी लिली है ना।
कुकुमेरिया सी कुकुम्बर, ठीक है, एंड सी कुकुम्बर बहुत एक्सपेंसिव आता है, मतलब जापान वापान में लोग इसको खाते हैं, बहुत एक्सपेंसिव आता है, ठीक है। और तुम्हारा ओफी यूरा ब्रिटल स्टार, ठीक है, ज्यादातर इसमें स्टार फिश ही तुम्हारा सी अर्चिन ही पूछता है, ठीक है, ब्रिटल स्टार, स्टार फिश और सी अर्चिन ही इससे पूछता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये देखो तुम्हारा एस्ट्रियस तुम्हारा और ओफियूरा, ओफियूरा। मोलस्का बायलैटरल सिमेट्रिकल कैसे हुआ, प्लीज एक्सप्लेन। काट के देखो भाई, मोलस्का हम फ्री में देंगे तुमको, एक मोलस्का लो, ऐसे स्नेल लो, ऐसे बीच से काटो, एकदम मस्त कटेगा। बायलैटरल कैसे नहीं हो रहा, ठीक है। हाँ जी, याद कैसे रखें, देखो इन इनस, इचिनस है ना, इची है ना, खुजली, अर्चिन होगा तभी खुजली हो गया, तो इचिनस से ऐसे याद करो। तुमको कॉमन सेंस यूज करना होगा थोड़ा अपना, ठीक है, अभी तुरंत तुरंत बता दिए, ठीक है। सी अर्चिन है ना, अर्चिन मतलब होता है ना लिच्चर टाइप का, इसलिए अर्चिन कहते हैं उसको, घिनास्टिक टाइप का, ठीक है। तो इचिनस से तुमको याद कर लो। देखो कोई लॉजिक नहीं बनता, ठीक है, लेकिन मेरे दिमाग में ये रह जाएगा, तो इस तरह से तुमको याद रखना है, ठीक है, ठीक है। कुकुमारिया है ना, कुकू आ गया तो कुकुम्बर याद आ जाएगा तुमको, ठीक है, तो इस तरह से याद हो जाएगा। क्यों अंकित कर रहे हो क्या? हाँ, कैसा बेरोजगारी है तुम लोग को भाई। हाँ चलिए अगला आगे बढ़ते हैं। हाँ अगला आते हैं हेमिकॉर्डेटा। चलिए आइए, हेमिकॉर्डेटा क्या है भाई? Hemichordata was earlier considered as a sub phylum under Chordata, but अब इनको अपना वजूद मिल गया, ठीक है। ये लोग प्रोटेस्ट किया था तो इनको अपना किंगडम मिल गया है, ठीक है, किंगडम नहीं मतलब फाइलम मिल गया। अरे भाई टेस्ट सीरीज का शेड्यूल मतलब अभी हम बैठ के यहाँ पे तुमको टेस्ट सीरीज का शेड्यूल दे दें टेलीग्राम पे, संयम रखो, एक तारीख से टेस्ट है ना, सब मिल जाएगा, टेंशन मत लो। टॉबी यही है, टॉबी आ नहीं गया। निमोनिक से हमको सख्त नफरत है नलिन, ठीक है। हाँ जी अगला देखो, तो Hemichordata was earlier considered as a sub phylum under the phylum Chordata, but अब ये अलग फाइलम में रहता है, नॉन कॉर्डेटा में। हेमी मतलब rudimentary structure in the collar region called stomochord, that is similar to notochord. तो नोटोकॉर्ड का छोटू भाई यहाँ पे है जिसको हम स्टोमोकॉर्ड कहते हैं। हाँ जी ठीक है। The phylum consist of a small group of worm like marine animals. Chhotu Chhotu marine animal नाम रहता है, लेकिन नाम देखो ना कैसा रखा है, बेलेनोग्लॉसस, लग रहा है कोई डायनासोर का नाम है, और ये है पिद्दी सा जानवर, ठीक है।
And organ system level of organisation, again same सब कुछ यहाँ पे, बायलैटरल सिमेट्री, ठीक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक, सीलोमेट, सब कुछ है। बॉडी सिलेंड्रिकल होता है और उसके पास आगे की तरफ प्रोबोसिस हो गया, मुंह के तरह हो गया, एक कॉलर हो गया भाई टाई पहनने के लिए, और एक लंबा ट्रंक हो गया। यहाँ पे भी सर्कुलेटरी सिस्टम ओपन ही है, सिर्फ हम कॉर्डेट्स में जाएंगे तो सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज होगा। रेस्पिरेशन गिल्स के तरह होता है, एक्सक्रीटरी प्रोबोसिस ग्लैंड से होता है। सेक्स सेपरेट है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है। तो इसमें बेलानोग्लॉसस, सैकोग्लॉसस है ना, डायनासोर्स वाला गरीब नाम है जो इसका आ गया, ठीक है। हाँ जी, स्टोमोकॉर्ड भी तुम्हारा मीजोडर्मली डिराइव्ड होता है। तो ये इसका डायग्राम, इसका लेबलिंग, इसका लेबलिंग आता है तुमको। तो ये हमारे बेलानोग्लॉसस भाई साहब हैं, इनका लेबलिंग इंपॉर्टेंट है, इसी पे दो बार क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये प्रोबोसिस हो जाएगा, ये कॉलर है, और ये नीचे वाला रीजन तुम्हारा ट्रंक हो जाता है, और ये जो ऊपर वाला है ये हेड हो जाता है, ठीक है। तो ये तुम्हारा कॉलर है और ये हेड होता है, ठीक है। हाँ जी, हाँ जी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला आते हैं कॉडेटा। अब फाइनली कॉर्डेटिस की बात करते हैं, ठीक है। अरे सब करा देंगे भाई, तुम लोग ना बीच की क्लास में क्वेश्चन आंसर मत खेला करो, क्विज कंपटीशन, ठीक है। कॉर्डेट सुनो, chordates animal belonging to phylum Chordata क्या है भाई, नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगा, है ना, यहाँ पे नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होगा, वहां पे सोमैटोकॉर्ड था, ठीक है। एक dorsal hollow nerve cord present है and paired pharyngeal gill slits present है, गिल स्लिट्स, ठीक है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट है फेरेंजियल, ठीक है। तो कॉर्डेट्स का कैरेक्टर क्या हो गया, nerve cord, hollow, notochord, dorsal, gill slits and ये एनल पार्ट। तो कॉर्डेट्स और नॉन कॉर्डेट्स में सबसे मेजर डिफरेंस नोटोकॉर्ड यहाँ प्रेजेंट होगा, यहाँ पे नोटोकॉर्ड एब्सेंट होगा। सीएनएस जो है यहाँ पे डॉर्सल होगा, हॉलो होगा और सिंगल होगा। यहाँ पे सीएनएस वेंट्रल होता है, गिल स्लिट्स प्रेजेंट होता है, गिल स्लिट्स एब्सेंट होता है, हार्ट वेंट्रल होता है, हार्ट डॉर्सल होता है, post anal part tail present होता है, यहाँ पे टेल एब्सेंट होता है। तो these are the characteristic features of chordates and non chordate. इसमें ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, नर्वस सिस्टम वाला और हार्ट वाला, ठीक है, नर्वस सिस्टम वाला और हार्ट वाला, ठीक है। आगे बढ़ते अब आते हैं फाइलम कॉर्डेट तुम्हारा दो फाइला में डिवाइडेड है। कैसा भाई? पहला आते हैं यूरोकॉर्डेटा और दूसरा आते हैं वर्टिब्रेटा, ठीक है, यूरोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा, ठीक है। तो यूरोकॉर्डेटा एंड सिफाइलोकॉर्डेटा को हम प्रोटोकॉर्डेट्स कहते हैं। प्रोटोकॉर्डेट्स, प्रोटोकॉर्डेट्स मतलब कि जो नोटोकॉर्ड है किसी एक स्टेज पे प्रेजेंट होगा, उसके बाद वो खत्म हो जाता है। किसी एक टाइम पे नोटोकॉर्ड प्रेजेंट था, उसके बाद वो खत्म हो जाता है, ठीक है। तो protochordates and they are exclusively marine. तो यूरोकॉर्डेट्स में notochord is present only in larval tail, while in cephalochordates it extends from head to tail region and is persistent throughout life. तो क्या है यूरोकॉर्डेटा में क्या हुआ? कॉर्डेटा, यहां पे क्या हुआ कि सिर्फ लार्वल स्टेज पे है, यहां पे सिर्फ लार्वल स्टेज पे है। बट अगर हम सेफेलोकॉर्डेटा की बात करेंगे तो ये थ्रू आउट लाइफ होगा। अगर हम सेफेलोकॉर्डेटा, सेफेलोकॉर्डेटा की बात करेंगे तो ये थ्रू आउट लाइफ होगा। सेफेलोकॉर्डेटा की बात करेंगे तो ये थ्रू आउट लाइफ होगा, ठीक है। यूरोकॉर्डेटा का एग्जाम्पल आ गया स्कैडिया, साल्पा, एक को भी मैं नहीं जानता हूं। यहाँ पे बस हमको इसका एम्फियोक्सस पता है, एम्फियोक्सस याद है तुम्हारा, यहाँ पे भी फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होते थे जो ऑस्मोरेगुलेशन में हेल्प करता था, है ना, एम्फियोक्सस याद है, ठीक है। बाकी मुझे और कुछ याद नहीं है इसका, ठीक है। क्वेश्चन इसमें एम्फियोक्सस पे ही आता था, सेफेलोकॉर्डेटा में यहाँ पे एम्फियोक्सस पे ही क्वेश्चन आता था, ठीक है। The members of subphylum Vertebrata possesses notochord during the embryonic period. क्या है? वर्टिब्रेटा में नोटोकॉर्ड एम्ब्रियोनिक पीरियड में प्रेजेंट होता है and this notochord is replaced by vertebral column in adult. तो वर्टिब्रेटा में ऑब्वियसली यही वर्टिब्रल कॉलम आ जाता है, इसलिए इसको हम वर्टिब्रेटा कहते हैं। तो thus all vertebrates are chordates but all chordates are not vertebrates. कौन कौन से वर्टिब्रेट्स नहीं है? सेफेलोकॉर्डेटा और तुम्हारा यूरोकॉर्डेटा तुम्हारा वर्टिब्रेट्स नहीं आते हैं, ठीक है।
Besides the basic chordate characters, vertebrates have a ventral muscular heart. Ventral muscular heart, आगे एक तरफ हार्ट है, दो चैम्बर, तीन चैम्बर, चार चैम्बर हार्ट होता है, साढ़े तीन भी होता है तुम अगर एम उसमें रेप्टाइल्स में चले जाओ तो, ठीक है। किडनीज हो रहे हैं यहाँ पे, लंग्स हो रहे हैं या गिल्स वगैरह साथ साथ हो रहे हैं, ठीक। आगे बात करते हैं, तो ये तुम्हारा एसिडिया है, एसिडिया है, इस पे क्वेश्चन आता है, इस पे इस सबको तुमको आइडेंटिफाई करने आ सकता है, आइडेंटिफाई करने तुमको एसिडिया वगैरह आ सकता है। तो अगर हम वर्टिब्राटा की बात करें तो सबसे पहले वर्टिब्राटा में तुम्हारा जॉलेस और जॉ वाले फिश आएंगे, ठीक है, ठीक है। जॉलेस में तुम्हारा साइक्लोस्टोमाटा, गोल मुंह है तो साइक्लोस्टोमाटा हो गया, ठीक है। और जॉ वाले में तुम्हारा पीसेस में आ गया तुम्हारा बियर फिन्स, तुम्हारा बोनी और कार्टिलेजिनस फिश, और टेट्रापोडा में मेरा बाकी सब आ जाएगा, ठीक है। तो वर्टिब्रेटा को अगर हम एग्नाथा और ग्नाथो स्टोमा, स्टोमा माउथ हो गया, तो अगर ए है मतलब जॉ नहीं है तो एग्नाथा हो गया। साइक्लोस्टोमा गोल मुंह है, है ना, साइक्लोन ऐसे गोल गोल होता है तो गोल मुंह है तो तुम्हारा साइक्लोस्टोमा हो गया। गोनाथोस्टोमा तुम्हारा जॉ प्रेजेंट है तो इसमें तुम्हारा पीसेस आ जाता है, तुम्हारा फिश आ गया, दोनों बोनी और कार्टिलेजिनस, और इधर एम्फीबियन, रेप्टाइल्स, एप्स और मैमल्स। तो सबसे पहले हम साइक्लोस्टोमा की बात करते हैं, ठीक है। साइक्लोस्टोमाटा मतलब क्या क्या भाई, देखो ध्यान से, अगेन इसको आपको एनसीईआरटी सेंट्रिक, इसके सिर्फ एग्जाम्पल्स ही आए आज तक और कुछ इसका पूछता नहीं है। इन सब के एग्जाम्पल्स और इनका डायग्राम को आइडेंटिफाई करने आता है, ठीक है। तो क्या क्या है भाई, all members of the class Cyclostomata are ectoparasite on some fish, ये क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। Cyclostomata are ectoparasites on some fish. The elongated body bears 6 से 15 pairs of gill slits for respiration, ठीक है। तो इनके पास गिल स्लिट्स होते हैं, दैट हेल्प्स इन रेस्पिरेशन, ठीक है। Cyclostomata have a sucking and circular mouth and इसमें कोई जाओ नहीं, जॉ नहीं होता, ठीक है। ऐसे तरह सर्कुलर माउथ होता है, इसमें कोई जॉ प्रेजेंट नहीं है। Their body is devoid of scales and paired fins, ठीक है। Cranium and vertebral column are cartilaginous, यहाँ पे जो क्रेनियम और वर्टिब्रल कॉलम होते हैं they are cartilaginous in nature. Obviously अब वर्टिब्रेट्स में कॉर्डेट्स में आ गया तो तुम्हारा सर्कुलेशन क्लोज टाइप होगा। साइक्लोस्टोम्स मेराइन होते हैं बट बच्चा पैदा करने के लिए फ्रेश वाटर में चले जाते हैं, फ्रेश वाटर में जाते हैं, वहां पे मर जाते हैं, उनका लार्वा वहां से फिर से समंदर में आता है और समंदर में आके जिंदा रह जाता है, ठीक है। तो लार्वा जो है इनका, लार्वे जो है इनका ये फ्रेश वाटर में जाता है, ठीक है, और जो एडल्ट्स हैं वो समंदर में जाते रहते हैं। ये बच्चा पैदा करने के लिए फ्रेश वाटर में जाते हैं और वहां पे मर जाते हैं। ये बच्चा पैदा करने के लिए फ्रेश वाटर में जाते हैं और यहाँ पे मर जाते हैं, ठीक है। तो पेट्रोमाइजोन तुम्हारा या लैम्फ्रे इसका एग्जाम्पल होता है, एंड हैगफिश, हैगफिश देखे होगे ना, हैगफिश भी इसका एग्जाम्पल होता है। यह है तुम्हारा जॉलेस वर्टिब्रेट पेट्रोमाइजोन। कितना हैंडसम लग रहा है। यहाँ देखो छह से पंद्रह पेयर ऑफ गिल स्लिट्स आपको दिख रहे हैं। यहाँ पे जॉ नहीं है तो गोल ऐसा माउस होगा जो सक करेगा और इन इसके बाहर एक्टोपैरासाइट की तरह फिश के बाहर लगा रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आते हैं कॉन्ड्रो कॉन्ड्रीसाइट्स, ठीक है। अब यहाँ पे खतरनाक खतरनाक जानवर आ गए, देखो कितना हैंडसम लग रहा है। इसको हम कॉन्ड्री मतलब कार्टिलेजिनस, ठीक है, ऐसे याद रखो। ऑस्टियो मतलब बोन रखो और यहाँ पे रख दो कॉन्ड्री मतलब कार्टिलेजिनस फिश। कॉन्ड्री मतलब कार्टिलेजिनस, तो तुमको यहां से याद आएगा, वैसे बोनी फिश तुमको यहां से याद आ जाएगा, ठीक है। तो they are marine animals with streamlined body. अब यहां पे स्ट्रीमलाइंड बॉडी स्टार्ट हो गया, तैरेगा, ठीक है। They have cartilaginous endoskeleton, यहां पे कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन है। माउथ ऊपर की तरफ, वेंट्रल है ना, वेंट्रल रीजन पे माउथ है। अब इनका मुंह सही जगह पे आ गया, मुंह से बात कर सकता है, ठीक है। नोटोकॉर्ड परसिस्टेंट ऑब्वियसली होगा। गिल स्लिट्स आर सेपरेट और विदाउट ओपरकुलम, मतलब ऐसे देखोगे ना, ऐसे कवर नहीं लगा गिल स्लिट्स पे, खुला हुआ गिल स्लिट्स है, है ना। यहाँ पे गिल स्लिट्स पे कवर नहीं लगा है, गिल स्लिट्स तुम्हारा खुला खुला है। यहाँ पे गिल स्लिट्स पे तुम्हारा कवर नहीं लगा, यहाँ पे गिल स्लिट्स तुम्हारा खुला खुला है, तो gill, gill slits are separate, ठीक है। अच्छा, स्किन टफ होते हैं, कंटेनिंग प्लेकॉइड स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, प्लेक्स का स्केल्स प्रेजेंट होता है। टीथ मॉडिफाइड होता है प्लेकॉइड स्केल्स में, जो बैकवर्ड डायरेक्टेड होता है, ऐसे अंदर की तरफ है ना, टीथ जो है अंदर की तरफ ऐसे घुमा हुआ है, ठीक है तुम्हारा, ठीक है। जॉज बहुत पावरफुल होते हैं एंड ये प्रीडेटर्स होते हैं, प्रीडेटर्स होते हैं, ठीक है। अब इसमें दिक्कत क्या है, इनको कॉन्स्टेंटली स्विम करते रहना होता है, इनके पास एयर ब्लैडर प्रेजेंट नहीं है, तो इनको कॉन्स्टेंटली स्विम करना होता है टू अवॉइड सिंकिंग। तो यहीं पे तुम्हारा जो शार्क वार्क होता है ना, तो इसमें क्या होता है कि तुम वो वेल होता है ना, जो किलर वेल्स होते हैं, तो वो यही करते हैं, इनको डुबाने की कोशिश करते हैं। तो अगर ये स्विम नहीं करते रहेंगे तो ये डूब जाएंगे, तो ये मर जाते हैं, ठीक है। तो ये आ जाता है इसमें, ठीक है। हाँ जी, तो शार्क में इसमें ये इसको डुबाते हैं और इसको डुबाने की कोशिश करते हैं और इसी तरह से ये मर जाते हैं, ठीक है।
हाँ जी, चलिए आगे बढ़ते। अगला, हार्ट कैसा है? टू चेम्बर्ड हार्ट है, टू चेम्बर्ड हार्ट है। यहाँ पे फिश में तुम्हारा टू चेम्बर्ड हार्ट होता है, सब में होगा, ठीक है, चाहे वो बोनी हो चाहे वो, अ, एल वो हो तुम्हारा, अम, या क्या कहते हैं उसको, कार्टिलेजिनस हो, ठीक है। अ, सम ऑर्गन्स हैव इलेक्ट्रिक ऑर्गन, जो करंट मारेगा, टॉर्पीडो, देखो इसी का नाम इसी से आया था टॉर्पीडो। टॉर्पीडो क्या होता है? सबमरीन में ऐसे जो तोप का गोला होता है ना उसको हम टॉर्पीडो कहते हैं, ठीक है, तो इसको हम टॉर्पीडो कहते हैं, इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स को हम टॉर्पीडो कहते हैं, ठीक है। अच्छा, सम पॉइजनस होते हैं, जिसमें एग्जांपल आ गया ट्राइगन, पॉइजनस स्टिंग होते हैं जिसको एग्जांपल आ गया ट्राइगन, ये कोल्ड ब्लडेड होते हैं, they lack the capacity to regulate, ठीक है। सेक्सेस सेपरेट होते हैं, मेल्स में पेल्विक गर्डल में क्लैस्पर्स होते हैं, ऐसे कट वाला पोर्शन होता है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन तुम्हारा इंटरनल है एंड दे मे बी, बहुत सारे इसमें विविपेरस भी हो सकते हैं। तो क्या है? स्क्लोडियन डॉगफिश, प्रिस्टिस सॉफिश, ये वाला देखो, ये नीचे वाला सॉ है, इसका देख के लग रहा है ना मुंह कि ये क्या हाल करेगा। ये सब मान लो कि तुम नहा रहे हो और तुम्हारे पीछे ऐसे पोकी पोकी कर दिया तो क्या ही हाल होगा तुम्हारा। सॉ है ना, देख रहे हो मुंह से ही लग रहा है, काट के रख देगा, ठीक है। तो सॉ फिश तुम्हारा, ठीक है। कार्केडोनॉन तुम्हारा great white shark, this is very important, ये कार्टिलेजिनस फिश आता है तुम्हारा ग्रेट व्हाइट शार्क। एंड यहाँ पे स्टिंगरे, स्टिंगरे देखोगे ना ऐसे ऐसे लंबा सा रहता है और एक ऐसा लंबा सा पूंछ सा निकला रहता है, ठीक है। तो स्टिंगरे भी तुम्हारा बहुत ज्यादा काम करता है, ठीक है। सर शार्क तो पानी में रहता है तो और कितना डूबेगा बेटा, ऐसा नहीं होता। देखो शार्क का क्या होता है ना, तो डूबेगा तो नीचे चला गया पानी में तो सांस कैसे लेगा फिर, ठीक है। तो डूबेगा तो है ही ना, डूब सकता है ना, कैसे नहीं सिंक कर जाएगा। अरे वैसे नहीं होता पागल, पानी में रहेगा तो डूबेगा, क्या बात। तुम लोग भी ना इतने अकलमंद हो ना जरूरत से ज्यादा कि हद ही हो जाता है। चलो देखो अगला आता है ऑस्टियोसिटिस, ठीक है। अगेन यहाँ पे तुम्हारा, यहाँ पे तुम्हारा क्या बोनी फिश आ गया तुम्हारा, ठीक है, बोनी है ना। तो it includes both marine and fresh water fishes with bony endoskeleton. यहाँ पे ढक्कन लग गया, ये शर्मा गया है ना, तो ये गिल्स को अपने छिपा के रखा। यहाँ पे ओपरक्यूलम होता है, यहाँ पे एयर ब्लैडर भी प्रेजेंट है जो इसको बॉयंसी में हेल्प करता है। टू चेम्बर्ड हार्ट होता है, कोल्ड ब्लडेड होता है, सेक्स सेपरेट होता है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, ओवीपायरस होता है एंड यहाँ पे डायरेक्ट है, यहाँ पे डायरेक्ट है, ठीक है। अच्छा मेराइन में आता है एक्सोसीटस फ्लाइंग फिश। आपने देखा होगा बहुत सारे डिस्कवरी चैनल में कुछ मछली देखोगे ना, अच्छा उड़ उड़ के आते रहता है और जाके शिप पे गिरते रहता है, ठीक है। इसको हम फ्लाइंग फिश कहते हैं। इसका चोट एक बार लगता है ना, पटाख मुंह पे लगेगा ना, चांटा ऐसा लगेगा, ठीक है, तो इसको हम फ्लाइंग फिश कहते हैं, ठीक है।
ठीक, दूसरा होता है हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस तुम्हारा सी हॉर्सेस में आ गया। फ्रेश वाटर में हमारा रोहू आ गया, कतला आ गया, है ना, ठीक है, और क्लैरियस तुम्हारा आ गया। ए, ये तुम्हारा बीटा, बीटा तुम्हारा फाइटिंग फिश आता है, ये, ये लड़ाकू फिश होता है और ये किसी दूसरे को रहने नहीं देता, ठीक है। और टेरोफाइलम ये तुम्हारा एंजल फिश आता है, गोल्ड फिश का छोटा भाई, ठीक है। तो ये एंजल फिश आता है तुम्हारा, ये तुम्हारा एक्वेरियम है। बीटा पे क्वेश्चन आया हुआ था फाइटिंग फिश, और, और टेरोफाइलम पे क्वेश्चन आया हुआ था तुम्हारा एंजल फिश, इस पे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। तो बस यहाँ पे मुद्दा ये है कि ओपरकुलम है यहाँ पे, ठीक है, तो कवर लगा लिया अपना, ठीक है। ओवी पैरस हो गया, यहाँ पे विवी पैरस कम है तो जनरली ज्यादातर ओवी पैरस होते हैं एंड फर्टिलाइजेशन डायरेक्शनल है, ठीक है। आगे तो ये देखो सी हॉर्स है, क्या हैंडसम लग रहा है लौंडा, ठीक है। और ये कतला है, रोहू और कतला में कुछ डिस्टिंग्विश फीचर होते हैं, मम्मी लोग बता देगी, पूछ लेना, ठीक है। अगेन यहाँ पे देखो ये कवर लगा हुआ है, इसको हम ओपरकुलम कहते हैं, ठीक है। टेस्टी बहुत होता है बस दोनों, इतना हमको पता है, ठीक है। आगे बात करते हैं, अगला आते हैं क्लास एम्फीबिया। क्लास एम्फीबिया, ठीक है। क्या है भाई क्लास एम्फीबियन? एम्फीबियन मतलब दोनों में रह सकता है, aquatic as well as terrestrial habitats में रह लेगा तो तुम्हारा एम्फीबिया, ठीक है। अच्छा, most of them have two pairs of limbs, है ना, टू पेयर्स, दो पीछे वाला हो गया और एक आगे वाला, तो two pairs of limbs. Body is divisible into head and trunk, body is divisible into head and trunk, ठीक है। Tail may be present in some, कुछ कुछ में एम्फीबियंस में आपको टेल दिखेंगे, बाकी सारे में नहीं दिखते। एम्फीबियन स्किन मॉइस्ट होता है and it is without scales, इस पे क्वेश्चन आया हुआ था। स्किन मॉइस्ट होता है, विदाउट स्केल्स होता है, आँखों पे आईलिड्स होते हैं, टिम्फैनम प्रेजेंट है which represent the ear. Urinary and reproductive tract opens into a common chamber called cloaca. ये क्लोका आपको बर्ड्स में भी दिखने को मिलेगा, जो खुल जाएगा बाहर की तरफ। रेस्पिरेशन पानी में है तो गिल से होगा, जमीन पे है तो लंग्स और स्किन से होगा। हार्ट इसका थ्री चेम्बर्ड होता है, कोल्ड ब्लडेड होता है, सेपरेट होता है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल होता है, ओवीपायरस होता है एंड डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, डेवलपमेंट इनडायरेक्ट होता है, ठीक है। अच्छा, एग्जाम्पल बुफो तुम्हारा टोड, राना टिग्रीना फ्रॉग, ठीक है। टोड तुम्हारा पॉइजनस होता है, फ्रॉग तुम्हारा पॉइजनस नहीं होता। फ्रॉग का टांग बहुत लोग खाते हैं, ठीक है। हाइला तुम्हारा ट्री फ्रॉग होता है, हाइला, हाइला ये तुम्हारा चितकबरा टाइप का फ्रॉग होता है, इसमें dot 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 रहता है, ठीक है। सैलेमेंडर तुम्हारा छिपकली का छोटा भाई है, ठीक है। और इस्चियोटस तुम्हारा लिम्फलेस एम्फीबिया होता है। तो देखो ये तुम्हारा सैलमेंडर है, छिपकली का छोटा भाई, और ये मेरा राना है, ठीक है। इसी का छोटू साइज का टोड होता है जो दिखने में गिलगिला सा लगता है और पॉइजनस भी होता है, ठीक है। अगला आते हैं रेप्टाइल्स। रेप्टाइल्स का मतलब ही है कि क्रीप कर रहा है, क्रॉल कर रहा है और इनमें स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। इसमें स्केल्स नहीं था, इसमें स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। तो the class name refers to creeping और crawling mode of locomotion. They are mostly terrestrial animals and their body is covered by dry and cornified skin epidermal scales और scutes, skin epidermal scales और scutes. They do not have external ear opening, खुला कान नहीं है, टिम्फैनम ही तुम्हारा ईयर रिप्रेजेंट करता है। लिम्स दो पेयर में प्रेजेंट होंगे, चार होगा। हार्ट थ्री चेम्बर्ड होगा, फोर चेम्बर्ड सिर्फ क्रोकोडाइल में होता है। ये भी कोल्ड ब्लडेड हैं, सेक्स सेपरेट है और तुम्हारा फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है। इसमें नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम बहुत इंपॉर्टेंट। जैसे क्रोकोडाइल तो तुमको याद हो जाएगा क्रोकोडिलस, ठीक है। नाजा तुमको याद हो जाएगा नाग, है ना, नाग से तुमको नाजा याद हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। बंगारुस, बंगारुस करैत, करैत है ना, वो करैत तो तुम्हारा याद हो जाएगा बंगारुस, ठीक है। और वाइपर तुम्हारा स्नेक्स आता है, ठीक है। तुमको याद रखना है चीलोन टर्टल होता है, ठीक है। कैमेलियन ट्री लिजर्ड होता है, ठीक है। टेस्ट्यूडो टोर्टोइज होता है, ठीक है। इतने तुमको एग्जाम्पल्स याद रखो, तुम्हारा काम चल जाएगा, ठीक है। एलिगेटर तो एलिगेटर है ही, इसमें एलिगेटर में कुछ सोचना नहीं है, ठीक है। हाँ जी, some reptiles live in both land and waters, तुम्हारा क्रोकोडाइल हो गया ना, टोर्टोइज हो गया, तो ये दोनों लैंड और वाटर, ठीक है। इसमें चिलोन पे क्वेश्चन आता था, ये मुझे याद हो गया अब। करैत पे क्वेश्चन आया हुआ था, नाजा पे क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। इसके डायग्राम से तुमको मार्क करने आ सकता है। तो ये कैमेलियन हो गया, ये क्रोकोडाइलोस हो गया, ये तुम्हारा चीलोन हो गया और ये तुम्हारा नाजा हो गया, ठीक है। इसका अगेन आइडेंटिफिकेशन आ सकता है, आइडेंटिफिकेशन आ सकता है।
चलिए आगे, अगला आते हैं एव्स। एव्स में आ गया तुम्हारा बर्ड्स। बर्ड्स तुम्हारा क्या, न्यूमैटिक बोन्स यहाँ पे, ठीक है, हॉलो बोन्स होते हैं यहाँ पे, तो फेदर्स होता है यहाँ पे, ठीक है। तो the characteristic features of birds are presence of feathers and most of them can fly except flightless bird, जैसे ऑस्ट्रिच हो गया, कीवी हो गया, ये सब उड़ नहीं सकता, ठीक है। बीक प्रेजेंट होते हैं, टीथ नहीं होता बीक में, फोरलिम्ब मॉडिफाइड होता है विंग्स में, हाइंड लिम्स में स्केल्स होते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आया था, ये क्वेश्चन आया था, ठीक है। The hind limb generally have scales that are modified for walking, ठीक है, ये एक पे क्वेश्चन आया था, स्विमिंग और क्लास्पिंग द ट्री ब्रांचेस, ठीक है। स्किन तुम्हारा ड्राई होता है, ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। स्किन तुम्हारा ड्राई होता है except the oil gland at the base of tail, तो सिर्फ टेल के पास, सिर्फ टेल के पास ऑयल ग्लैंड होता है, याद रखिएगा, सिर्फ टेल के पास ऑयल ग्लैंड होता है, बाकी सारे जगह स्किन ड्राई होता है। ये कंफ्यूज मुझे भी बहुत बार करता था, ठीक है। ऑयल ग्लैंड सिर्फ टेल के पास होता है, बाकी सब जगह स्किन ड्राई होता है, बाकी सारे जगह स्किन ड्राई होता है, ये याद रखिएगा, ठीक है। एंडोस्केलेटन फुल्ली ऑसिफाइड, ऑब्वियसली बोन है यहाँ पे, और यहाँ पे हॉलो बोन्स होते हैं, न्यूमैटिक बोन्स होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम में क्या हो गया, एडिशनल चेंबर होता है, क्रॉप और गिजर्ड। क्रॉप स्टोर करता है, गिजर्ड ग्राइंडिंग का काम करता है, जो, जो सीड वीड जो खाता है उसके ग्राइंडिंग का काम तुम्हारा गिजर्ड करता है। यहाँ पे हार्ट फोर चेम्बर्ड आ गया, वार्म ब्लडेड हो गया, एंड रेस्पिरेशन जो है वो लंग्स की तरह होता है, और एयर सैक्स भी तुमको हेल्प करता है रेस्पिरेशन में, एयर सैक भी हेल्प करता है तुमको रेस्पिरेशन में। कौवा आ गया तुम्हारा क्रोवस, पावो, पावो तुम्हारा पीकॉक, हम पारो याद रखते थे तुमको याद हो जाता था, ठीक है। तुम्हारा एप्टेंडोसाइट तुम्हारा पेंगुइन, नियोफरॉन तुम्हारा वल्चर, पिस्टिक्यूला पैरट, ये भी क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। स्टूरियो ऑस्ट्रिच, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। तो एग्जाम्पल्स आपको याद करने होंगे, एग्जाम्पल्स आपको याद करने होंगे। देखते हैं, मैं कुछ जुगाड़ निकालता हूं इनके एग्जाम्पल्स को याद कराने का, ठीक है। इनके एग्जाम्पल्स को याद कराने का मैं कुछ जुगाड़ निकालता हूं बच्चों, ठीक है। हाँ जी, ठीक है, तो ये चीज आपको याद करना है। अगला, तो ये देखो तुम्हारा, ये तुम्हारा नियोफ्रॉन आ गया, ठीक है, ये ऑस्ट्रिच हो गया तुम्हारा, श्रुतियो, ये पिस्टिकुला पैरोट, और ये पीकॉक तुम्हारा पैवो, ठीक है, ये आपको याद रखना है।
आखिरी आते हैं हमारे भाई साहब, हमारे प्रजाति के लोग, मैमेलिया, है ना। अब हम लोग सब जगह रहते हैं। मैमेल, मैमल्स मतलब क्या है भाई, विविपेरस है और अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं, मैमरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होता है। तो they are found in a variety of habitats, polar ice cap, desert, mountain, forest, grassland, dark cave, सब जगह रह सकता है, ठीक है। They have adapted to fly और लिव इन वाटर, सब जगह रह सकता है। यूनिक मैमेलियन कैरेक्टरिस्टिक्स होता है mammary gland, mammary gland present होते हैं जिससे वो मिल्क प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। एक तुम्हारा एग लेइंग मैमल है, एग लेइंग मैमल होता है जिसको हम डक बाइल्ड प्लेटिपस कहते हैं, डक बाइल्ड प्लेटिपस होता है, ये एग लेइंग है, ठीक है। ठीक, the two pairs of limbs, एक walking, running, climbing, burrowing, flying, swimming सबके लिए होता है। स्किन तुम्हारा यूनिक होगा एंड इसके पास बाल होंगे, ठीक है। एक्सटर्नल ईयर होगा जिसको हम पिन्ना कहते हैं। Different types of teeth present होंगे। वार्म ब्लडेड होगा, रेस्पिरेशन लंग से होगा, सेक्स सेक्स सेपरेट होगा, फर्टिलाइजेशन इंटरनल होगा, विविपेरस होगा एंड डायरेक्ट होगा, ठीक है। तो ओवीपेरस में तुम्हारा ऑर्निथोनस आता है, तुम्हारा प्लेटिपस आता है, बाकी सारा विविपेरस में आ जाता है, ठीक है। मार्कोपस, मार्कोपस तुम्हारा ये तुम्हारा मार्सुपियल आता है, मार्सुपियल तुम्हारा तो मार्कोपस, ठीक है। तो कंगारू तुम्हारा मार्सुपियल है, मार्कोपस में आ जाता है, ठीक है। Pteropus flying fox, Camelus camel, Macaca monkey, Rattus rat, Canis dog, Felis cat, Elephas elephant, सब सब आ गया। और बेलानोप्टेरा, इसको हम ब्लू व्हेल भी कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेलानोप्टेरा ये तुमको नहीं पहचान में आता है ना, ये तुम्हारा ब्लू व्हेल है, ये तुम्हारा ब्लू व्हेल है, ठीक है। ये तुम्हारा डक बाइल प्लेटिपस है, ठीक है। ये तुम्हारा कंगारू है, ये तुम्हारा टेरोपस बैट चमगादड़ है ना, ये तुम्हारा बैट आ गया टेरोपस। हाँ जी, एंट ईटर भी होगा, टेरोपस भी होगा, ब्लू व्हेल भी होगा, ठीक है। तो अगेन ये सब जो डायग्राम में फोटोज दिए हैं ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो एग्जाम्पल आप याद कीजिए, तो ये डायग्राम वाले एग्जाम्पल ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि इनके लेवलिंग आ सकते हैं, ठीक है। तो ब्लू व्हेल का जैसे नाम आ सकता है, ठीक है, which of the following is correctly match करके तुमको इस तरह का टेबल पे क्वेश्चन आ सकता है। अगेन इसके एग्जाम्पल्स आएंगे, बाकी सारा कैरेक्टरिस्टिक तो तुमको इस डब्बा में मिल जाएगा। ये डब्बा देख लो, सब कुछ सारा कहानी आ जाता है, ठीक है। समझो कि तुम्हारा पूरा एसेंस जो चैप्टर का है एग्जाम्पल छोड़ के इस डब्बे में तुमको मिल जाएगा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सेल्यूलर था, सेल्यूलर के बाद टिश्यू हुआ, यहां से यहां तक, टिश्यू के बाद ऑर्गन सिस्टम पूरा आ गया, ठीक है।
ठीक है। तो सेलुलर सिर्फ प्लेटीहेलमिन्थस में ऑर्गन आ गया, यहाँ पे सिर्फ ऑर्गन मान लो और इसके बाद सारा ऑर्गन सिस्टम आ गया, ठीक है। रेडियल, रेडियल, फिर उसके बाद बायलैटरल, फिर उसके बाद एक रेडियल, उसके बाद फिर बायलैटरल, ठीक है। तो तीन रेडियल हो गया, ठीक है। फिर एब्सेंट, एब्सेंट, ए सीलोमेट यहां से यहां तक तुम्हारा प्लेटीहेलमिन्थस, उसके बाद स्यूडो और उसके बाद फिर सीलोमेट, ठीक है। सेगमेंटेशन एब्सेंट, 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 यहां पे प्रेजेंट, प्रेजेंट, फिर उसके बाद एब्सेंट, एब्सेंट और कॉर्डेट्स में प्रेजेंट हो जाता है, ठीक है। Digestive system absent, incomplete, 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 complete, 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 उसके बाद सीधे कंप्लीट हो गया यहाँ पे डाइजेशन, यहाँ से सब कुछ कंप्लीट हो गया। सर्कुलेशन यहाँ तक एब्सेंट था, उसके बाद नीचे सब जगह प्रेजेंट होने लगा, एनिलीड से कॉर्डेटा तक तुरंत सर्कुलेटरी सिस्टम प्रेजेंट हो गया, ठीक है। रेस्पिरेटरी सिस्टम यहाँ तक एब्सेंट था एनिलीडा तक, क्योंकि स्किन से खाता था, मॉइस्ट क्यूटिकल से लेता था, उसके बाद ये नीचे पूरा प्रेजेंट हो गया। एंड इसके कुछ डिस्टिंग्विशिंग फीचर होते थे जो आपके एनसीईआरटी में दिया। अगेन आई एम रिपीटिंग बच्चों, इसको आप सिर्फ एनसीईआरटी से पढ़िए, कुछ नहीं, ये हलवा चैप्टर है, मुझे भी ये हलवा लगता था। एनसीईआरटी से पढ़िए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन NEET का कीजिए, अभी आप बनाएंगे आपसे सारे क्वेश्चन बन जाएंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एम्स का बनाइए, ठीक है। इतना कर लो और उसके बाद सो जाओ, इस चैप्टर में इससे ज्यादा दिमाग लगाने का जरूरत नहीं है। एग्जाम्पल का एक टेबल बना लो, एग्जाम्पल का एक टेबल बना लो और इसको चिपका लो। जबरदस्ती एग्जाम्पल याद करोगे कभी याद नहीं होगा, ठीक है। इसका एक टेबल बना लो और इसको चिपका लो और उसके बाद रोज उसको तीन चार दिन तक देखो, चार दिन में तुमको सारा एग्जाम्पल अपने आप पैसिवली याद हो जाएगा, बिना एफर्ट डाले, बिना एफर्ट डाले तुमको पैसिवली याद हो जाएगा, ठीक है। चलिए, सो आज के लिए इतना काफी, animal kingdom खत्म हो गया, कल हम प्लांट किंगडम कर लेंगे, ठीक है। चलो तुम भी क्या याद करोगे, दोनों घटिया चैप्टर को मैंने श्रद्धांजलि दे दी, ठीक है। बहुत घटिया पढ़ाया मैंने, मुझे पता है, जिंदगी में पहली बार पढ़ाया मैंने इस चैप्टर को, तो कैसा लगा मुझे बताना। मैंने तो रीडिंग ही मारा वैसे, जैसे नर्सरी के बच्चों को पढ़ा के हिंदी में एक्सप्लेन करते हैं, but again this was the best way to teach this chapter. इसको किसी और तरीके से पढ़ाने का कोई और लॉजिक नहीं बनता, ठीक है। निमोनिक्स के अगेंस्ट मैं रहता हूँ, इसलिए मैंने निमोनिक्स बताया नहीं। कुछ घटिया लॉजिक से मैं एग्जाम्पल्स आपके जरूर याद करा दूंगा एक डॉक्टिवेशन सीरीज में, ठीक है। एग्जाम्पल्स मैं आपके इसके याद करा दूंगा, कुछ ना कुछ मैं प्लान करता हूँ, कुछ यूनिक सा बनाता हूँ और एग्जाम्पल्स मैं आपको घटिया लॉजिक के साथ याद करा दूंगा, ठीक है। बाकी बच्चों मेरे टेलीग्राम पे आप जुड़ जाइए, यहाँ पे आपको लेक्चर्स के पीडीएफ, सारे शेड्यूल, टेस्ट सीरीज का जो आपका टेस्ट सीरीज होने वाला है इसका शेड्यूल मिल जाएगा। टेस्ट टेलीग्राम चैनल है मेरा आनंद मनी, डॉक्टर आनंद मनी के नाम से, ठीक है, डॉक्टर आनंद मनी के नाम से टेलीग्राम पे है, मैं आपको मिल जाऊंगा। और इंस्टाग्राम पे आनंद मनी 16 के नाम से मिल जाऊंगा, यहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। So that's it for today guys. Video पसंद आया तो वीडियो को खूब सारा प्यार देना। जिंदगी में पहली बार ये चैप्टर मैंने पढ़ाया तो आपका सपोर्ट पूरा पूरा मुझे चाहिए इस चैप्टर पे। कमेंट करके बताना कुछ गलती वलती हो गया मुझसे तो वो मैं उसको रेक्टिफाई कर लूंगा, ठीक है। बाकी कल हम लोग प्लांट किंगडम को भी श्रद्धांजलि दे देंगे, तो इवेंचुअली आपका सारा चैप्टर कल खत्म हो जाएगा ऑफिशियली इस चैनल पे। So that's it for today guys, I will see you in classes. Bye bye, take care and have a productive day.